हेलो बच्चों, कैसे हो आप लोग? Myself Tarachand, team math CLC Sikar. आज हम लोग स्टार्ट कर रहे हैं हमारे टेस्ट सीरीज का पेपर नंबर सिक्स JEE ADV का, जिसके अंदर पहले हमने मेंस में भी डिस्कस किए थे इसी टॉपिक के कुछ क्वेश्चंस। ये हमारा application of derivative and indefinite integration, ठीक है। इन्हीं दोनों टॉपिक से मिलकर के हमारे सामने इस पेपर के अंदर कुछ क्वेश्चंस आए थे एग्जाम में, तो आइए हम लोग मिलकर डिस्कस करते हैं इस पेपर का सॉल्यूशन। बात करते हैं सबसे पहले हमारे सामने एक पैसेज दिया गया है और उस पैसेज में देखिए कुछ इंफॉर्मेशन है, आ, उसकी हेल्प से हमें इस पैसेज में दो क्वेश्चंस दिए गए हैं, उन दोनों को सॉल्व करना है, ठीक है। तो सबसे पहले अगर हम बात करें अगर हमारे पहले क्वेश्चन की ओर, तो उसके अंदर देखिए हमें f of x upon x into d x means हमें फंक्शन को x से डिवाइड करके इंटीग्रेट करना है। That means इसके लिए हमें फंक्शन चाहिए होगा और फंक्शन चाहिए होगा that means ये जो फंक्शनल इक्वेशन हमें दी गई है यहाँ पर इस तरीके से, इस फंक्शनल इक्वेशन का हमें क्या करना है, इसको सॉल्व करना है और इसको सॉल्व करके यहाँ से हमें फंक्शन कैलकुलेट करना है। तो आइए हम लोग देखते हैं कि यहाँ से जो फंक्शन आएगा हमारे सामने वो फंक्शन क्या आ रहा है उसके बारे में डिस्कस करते हैं, ठीक है। सो चलिए देखिए, सबसे पहले तो हमें क्योंकि इसमें f dash of one equal to four दिया गया है तो हमें हो सकता है कि एफ ऑफ वन की वैल्यू जरूरत पड़े, ठीक। और अगर आपको इनिशियली नहीं पता रहता है तो आप बाद में जब भी आपको जरूरत पड़े तो वहां पर कैलकुलेट कर लीजिएगा, ठीक है। तो सबसे पहले मैं एफ ऑफ वन की वैल्यू बात करता हूं। तो ये जो इक्वेशन है इसमें x और y दोनों को अगर मैं वन पुट कर देता हूं तो देखिए यहां पर भी आएगा f of one will be equal to f of one plus f of one plus one minus one minus one. तो एक एफ ऑफ वन कट जाएगा और एक वन से वन भी कट जाएगा, तो यहाँ से एफ ऑफ वन की जो वैल्यू आएगी वो वन है। ये याद रखेंगे हम लोग कि एफ ऑफ वन की जो वैल्यू आएगी वो हमारे पास में कितनी है, वन है, ठीक है। जब भी हमें रिक्वायरमेंट होगी, ठीक है, वहां पर हम इस वैल्यू का यूज करने वाले हैं। क्लियर है। चलिए आगे बात कर लेते हैं दूसरा चीज, और अब बात करते हैं अपना फंक्शन कैसे निकलेगा। तो देखिए जब भी आपको क्वेश्चन के अंदर एफ डैश ऑफ वन या मीन्स डिफरेंशिएशन के टर्म में अगर कोई भी टर्म दी गई है और कोई भी फंक्शनल इक्वेशन है तो जनरली वो आपके डिफरेंशिएशन की हेल्प से ही सॉल्व होती है। तो ये जो इक्वेशन दी गई है आप इसको किसी भी एक वेरिएबल के रेस्पेक्ट में डिफरेंशिएट कीजिए ना, एक्स या वाई के। तो ये जो डिफरेंशियल इक्वेशन है इसको मैं एक्स के रेस्पेक्ट में क्या कर रहा हूं, विथ रेस्पेक्ट टू एक्स इसको मैं डिफरेंशिएशन कर दिया। और जब भी आप किसी भी डिफरेंशियल किसी भी फंक्शनल इक्वेशन को, है ना, फलनीय समीकरण को जब भी आप डिफरेंशिएट करोगे तो यहाँ पर x और y आपके वेरिएबल्स होते हैं, तो दूसरे वाला जो वेरिएबल है वो कांस्टेंट रहेगा, ठीक है। X के रेस्पेक्ट में कर रहे हो तो सिर्फ x आपके पास में एज ए वेरिएबल है, y आपका कांस्टेंट होगा, उसी के आधार पर आप इसको डिफरेंशिएट कीजिए। तो पहली टर्म सबसे पहले f का डिफरेंशिएशन होगा f डैश एक्स वाई, ठीक है। अब x इंटू वाई का जब डिफ्रेंशिएशन करोगे तो x वेरिएबल y कांस्टेंट है, तो सिर्फ x का डिफ्रेंशिएशन वन हो जाएगा, बट कांस्टेंट साथ में आता है, इसलिए यहां पर लिख दिया हमने y equal to f of x का डिफ्रेंशिएशन f डैश x। अब बहुत सारे बच्चे यहाँ पर क्या करते हैं, f ऑफ वाई का भी डिफ्रेंशिएशन करते हैं और y को लिखते हैं dy by D x। लेकिन ध्यान रखिए बच्चों, यहाँ पर x और y सिंपल वेरिएबल्स होते हैं, तो एक वेरिएबल के रेस्पेक्ट में करते हो तो दूसरा कांस्टेंट रहता है वहां पे, ठीक है। F ऑफ वाई का डिफ्रेंशिएशन यहाँ पे जीरो हो जाएगा। फिर एक्स वाई के अंदर फिर x का करोगे तो y एज ए कांस्टेंट बच जाएगा, x का करेंगे तो माइनस वन और y का करेंगे तो अगेन फिर क्या आएगा, जीरो आ जाएगा। क्लियर है। अब देखो इसके अंदर हमारे पास में y जो है वेरिएबल वो फंक्शन के बाहर आ रहा है और x जो है वो फंक्शन के सिर्फ अंदर बचा है, कुछ इस टाइप में आ रहा है। तो हम एक काम करते हैं, इस इक्वेशन में x को फिर से वन पुट कर देते हैं, तो ये बन जाएगा f dash of y into y बराबर f डैश ऑफ वन, और f डैश ऑफ वन की वैल्यू देखो आपको यहाँ पर दे रखी है, दैट इज फोर, और साथ में आएगा आपके पास में y माइनस वन, ठीक है। अब ये आपके सामने क्या हो गया, देखो ये एक इक्वेशन आ गया, सिर्फ इसके अंदर जो एज ए वेरिएबल है वो आपके पास में क्या है, y, ठीक है। और y क्योंकि एज ए वेरिएबल है तो इसको आप दोबारा किसी दूसरे वेरिएबल से रिप्लेस कर सकते हो। तो y को अगर मैं x से रिप्लेस कर देता हूं तो यहां से f डैश x बराबर कितना आ जाएगा मेरे पास, y को मैंने x पुट कर दिया तो उधर वाला जो y है वो x हो जाएगा, फोर माइनस वन बन जाएगा आपका थ्री, और डिवाइड बाई इधर वाले y को डिवाइड करोगे तो उसको भी x लिख दिया, that is x। F dash x बराबर ये है, ठीक है। तो इसको दोनों साइड इंटीग्रेट कर दीजिए तो आपके सामने एफ एक्स आ जाएगा। F of x will be equal to x divide by x one, one का इंटीग्रेशन कितना होगा बच्चों, x plus three by x का integration three into l n x और प्लस सी। देखिए मैंने कहा था आपको एफ ऑफ वन काम में आएगा और देखो यहाँ पे यूज आ गया है। x को अगर आप वन यूज करते हो यहाँ पर इसके अंदर तो यहाँ से देखो c आ जाएगा। एफ ऑफ वन की वैल्यू वन, ये भी वन है आपके पास, लॉग वन जीरो होता है प्लस सी, तो वन से वन कट जाएगा और c की वैल्यू जीरो आ गई, और c की वैल्यू जीरो आ गई, दैट मीन्स आपके पास में आपको फंक्शन मिल गया f of x will be equal to, और वो कितना आ गया हमारे पास, x plus three time l n x, ठीक है। तो ये हो गया हमारे पास में फंक्शन एफ ऑफ एक्स, ठीक है। बस फंक्शन आ गया, बस फंक्शनल इक्वेशन का काम यही था, एफ डैश वन का काम इतना ही था, ठीक है। अब हम हमारे दोनों क्वेश्चन सॉल्व करने हैं और उन क्वेश्चनों को देखिए हम बड़े ही आसानी से सॉल्व कर सकते हैं। उसके लिए इन सबको अपन क्या कर देते हैं बच्चों, मिटा देते हैं, क्योंकि इसका अब कोई यूज अपने क्वेश्चन में नहीं रहेगा। एफ ऑफ वन का भी अब कोई यूज नहीं है, बाकी अगर यूज होगा तो क्योंकि हमें याद है एफ ऑफ वन की वैल्यू वन है, ठीक है। पहले क्वेश्चन के बारे में बात करते हैं, एफ एक्स अपॉन एक्स को इंटीग्रेट करना है हमें। एफ ऑफ एक्स है बच्चों x divide by x plus three time l n x divide by x into d x, ठीक है ना, दोनों को इंटीग्रेट करना है। अगेन यहाँ पर x x कट जाएगा तो वापस वन बचेगा, वन का इंटीग्रेशन x, इसमें एल एन एक्स को t मान लीजिए तो ये three t into d t बन जाएगा। क्यों? क्योंकि अगर आप एल एन एक्स को t मानेंगे तो one by x into d x, ये पूरा कितना हो जाएगा आपके पास में डी टी, ये पूरा किसका काम करेगा, डी टी का, ठीक है। थ्री बार था उसको एज इट इज रहने दीजिए। तो three t into d t का इंटीग्रेशन क्या होता है, three t square by two plus c, और टी की वैल्यू वापस पुट कर दीजिए लॉग एक्स, तो आपको मिलेगा x plus three time L N square x divide by कितना है हमारे पास में टू, ठीक है, तो टू को इसको डिवाइड कर दीजिए प्लस सी। ऐसा कौन सा ऑप्शन है? ऐसा ऑप्शन है बच्चों हमारे पास में हमारा फोर्थ ऑप्शन, क्योंकि एक x आ रहा है तो x तो देखो सभी में आ रहा है, लेकिन three by two into L N square x आएगा ना, एल एन स्क्वायर है इसी के अंदर, पहले में भी स्क्वायर है बट बाई टू नहीं दे रखा, इसलिए पहला गलत हो जाएगा। फोर्थ ऑप्शन हमारा यहाँ पर क्या है, सही आंसर। क्लियर? चलिए अपने इस फंक्शन को याद रखिएगा x plus three log x, ठीक है, ये हमारे अगले क्वेश्चन में काम में आने वाला है, ठीक है। सो चलिए हम चलते हैं आगे और बात करते हैं क्वेश्चन नंबर टू के बारे में। क्या है देखो, क्वेश्चन नंबर टू भी हमारे पास में इसी से रिलेटेड है, अभी अभी जो हम लोगों ने डिस्कस किया है। देखते हैं देखो कैसे सॉल्व करेंगे इसको। e की power f x d x, इसको इंटीग्रेट करना है, तो e की पावर एफ एक्स क्या था, x plus three L N x, ठीक है, इंटू डी एक्स, ठीक है। इसको अपने को इंटीग्रेट करना है और इसका इंटीग्रेशन हमें कुछ इस फॉर्मेट में दिया गया है। यहाँ से हमें ए बी सी डी सब वैल्यूज निकालनी है और देखना है कि क्या होगा। चलिए देखते हैं, करते हैं बात। सबसे पहले तो इसको अलग अलग कर लेते हैं। अगेन e की पावर x को अलग किया और e की पावर थ्री एल एन एक्स को अलग किया। इसमें इस थ्री को आप ऊपर ले जा सकते हो ना, प्रॉपर्टी होती है, तो ये बन जाएगा एल एन एक्स क्यूब, और एल एन का जो बेस होता है वो भी ई होता है, और आप सबको पता होगा अगर ऐसा होता है तो ये गायब हो जाता है। अगर लॉग का बेस और एक्सपोनेंट का बेस सेम हो तो वो कैंसिल आउट हो जाते हैं एक दूसरे से। तो हमारे पास में है e की power x into x cube into d x. इसको आप बहुत आसानी से इंटीग्रेट कर सकते हो। आप सबको पता होगा e की पावर x के साथ में अगर कोई भी फंक्शन हो तो उसको क्या करना होता है, उसका इंटीग्रेशन करना बड़ा आसान होता है। सबसे पहले x क्यूब, ठीक है, इसके बाद में माइनस इसका differentiation that is three x, पहले सबसे पहले एज इट इज, फिर इसी का differentiation minus three x square, फिर माइनस के बाद साइन प्लस आएगा, और ये जो फंक्शन है इसका differentiation that is plus six x, ठीक है, और फिर ये जो फंक्शन है इसका डिफरेंशिएशन दैट इज अगेन यहाँ प्लस आया था तो अगला माइनस साइन आएगा माइनस सिक्स, और इसके बाद में फिर क्या आएगा आपके पास में इसका डिफरेंशिएशन, इसका डिफरेंशिएशन जीरो। तो जैसे ही आपके सामने जीरो आ जाए आपको रुक जाना होता है। ये e की पावर x इंटू पॉलिनोमियल को डिफरेंशिएट करने का, सॉरी इंटीग्रेशन करने का फॉर्मूला होता है, आप इस तरीके से सीधा यूज कर सकते हो ताकि आपको अपनी कैलकुलेशंस जल्दी हो जाए, आपको कम से कम टाइम में क्वेश्चन सोल्व हो जाए। ठीक है, अब देखो आपको ये इस फॉर्मेट में दिया गया है, e की पावर x इंटू एक क्यूबिक इक्वेशन, यहाँ पर भी देखो एक क्यूबिक इक्वेशन आ रही है, तो यहाँ से आप कंपेयर कर लीजिए, a बराबर है आपके पास में वन, b बराबर माइनस थ्री, सी बराबर सिक्स एंड d बराबर भी माइनस सिक्स। आपको चारों को ऐड करना है तो इससे ये तो कट जाएगा और इन दोनों का जो सम आएगा वो आ जाएगा आपके पास में कितना, माइनस टू। ठीक है, और माइनस टू हमारा कौन सा ऑप्शन है, सेकंड ऑप्शन। तो जिन भी बच्चों ने इसमें सेकंड ऑप्शन किया है उन सभी का ये क्वेश्चन बिल्कुल सही है। क्लियर है सभी को? चलिए आगे चलते हैं, बात करते हैं अपने पैसेज नंबर टू के बारे में। क्या है देखो, आइए बात करते हैं इसमें passage number two question number three के अंदर ये सबसे पहले वही आपको क्या करना है, अपने ऊपर जो इक्वेशन दी गई है उस इक्वेशन को सॉल्व करना है। ठीक है, चलिए करते हैं। देखें, हाँ, इसमें क्या है आपके सामने, इसके अंदर इंटीग्रेशन के फॉर्मेट के अंदर कुछ चीजें दी गई है। एक्चुअली ये जो क्वेश्चन होता है आपके सामने, ये एप्लीकेशन ऑफ डेरिवेटिव और साथ में डेफिनेट इंटीग्रेशन दोनों का होता है। ठीक है, बट आप यहाँ पर भी इस क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं। ठीक है, क्योंकि डेफिनेट इंटीग्रेशन का कोई खास यूज नहीं होगा, हाँ लेमनीज रूल का यूज यहाँ पर जरूर रहेगा। तो चलिए बात कर लेते हैं कि क्या आ रहा है। देखो यहाँ पर, ठीक है, तो सबसे पहले हमें एक फंक्शन दिया गया है x cube by two plus one minus x zero से x g t d t and g x बराबर एक्स जीरो से one f t d t. ठीक है, और साथ में हमें यहाँ पर क्या दे रखा है, यहाँ पर हमें हाँ हाँ यही फंक्शन दे रखा है, बस ये हिंदी में दे रखा है। तो चलिए हम minimum distance between f x and g x means हमें दोनों फंक्शंस निकालने हैं एक्स और जी। ठीक है, और आइए देखते हैं कि इस क्वेश्चनों को हम किस तरीके से कैसे सॉल्व करते हैं। क्लियर? चलिए, तो सबसे पहले तो देखो जो भी कांस्टेंट लिमिट वाला जो होता है ना, उसको आप हमेशा एक, क्योंकि ये कांस्टेंट होता है, डेफिनेट इंटीग्रेशन क्या होता है, कांस्टेंट वैल्यू होती है, तो इसको आप एक कांस्टेंट मान लीजिए। सो जी ऑफ एक्स बराबर कितना आ जाएगा अपने पास, एक्स माइनस ए। क्लियर है? चलिए अब बात कर लेते हैं आ, कि हम कैसे निकालेंगे ये जी एक्स। ठीक है, तो हमेशा जब भी क्वेश्चन आता है एक फंक्शन दूसरे फंक्शन की हेल्प से सॉल्व होता है। ठीक है, कांस्टेंट सिर्फ एक ही चीज है यहाँ पर, क्योंकि जीरो से वन, यहाँ पर तो आपको जीरो से एक्स दिया गया है, तो इसको तो अपने को यूज करना पड़ेगा। अब एक काम करते हैं, क्योंकि जी एक्स है, हमें यहाँ पर जी टी चाहिए, तो जी एक्स है तो हम जी टी भी निकाल सकते हैं। जी टी कितना हो जाएगा, टी माइनस ए हो जाएगा। ठीक है ना, ए इज कांस्टेंट है, इसकी वैल्यू अपन निकालेंगे आगे चल के, अपनी इसकी वैल्यू कैलकुलेट करना ही हमारा मकसद रहेगा। चलिए देखते हैं कैसे कैलकुलेट होगा। देखो ये जो फंक्शन है एफ ऑफ एक्स, इसको मैं क्या लिख सकता लिख सकता हूं, एफ ऑफ एक्स बराबर है x cube by two plus one minus x और जीरो से एक्स G T D T, G T कितना है मेरे पास में, t minus a into d t, ठीक है। इसको तो आप इंटीग्रेट कर सकते हो बिल्कुल, क्योंकि t का फंक्शन आपके पास में आ गया, ठीक है। एक पॉलिनोमियल इक्वेशन को इंटीग्रेशन बड़े आसानी से, और उसमें लिमिट पुट कर दीजिए, तो यहाँ से क्या मिल रहा है देखो हमें x cube by two plus one minus x, इसका इंटीग्रेशन होगा बच्चों t square by two minus a t, a constant का काम करेगा यहाँ पर, इंटू आपके सामने कितना है, लिमिट पुट करोगे जीरो से x, पुट कर दीजिए लिमिट, कितना आ रहा है देखो x cube by two plus one, x square by two, बाहर एक x है, इसके साथ मल्टीप्लीकेशन होकर के ये हो जाएगा x क्यूब बाई टू, फिर आगे माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, यहाँ पर ए एक्स है, बाहर एक x है, अगेन ये बन जाएगा आपके पास ए एक्स स्क्वायर, तो इससे ये कट जाएगा और आपके सामने जो फंक्शन एफ ऑफ एक्स है वो आ जाएगा a x square plus one. अब देखो जी एक्स था अपने पास में x माइनस ए और एफ एक्स आ गया हमारे पास में a x square plus one, ठीक है। लेकिन अभी हमारे पास में a नहीं आया है, ठीक है ना। जो भी अपन जिस भी आपकी जो भी कांस्टेंट लिमिट होती है जिसको अपन मानते हैं कोई भी वेरिएबल, उसकी वैल्यू भी निकालनी होती है, और उसकी वैल्यू निकालना अब हमारा नेक्स्ट मोटिव रहेगा, और वो वैल्यू कैसे निकलेगी उसके लिए देखो अपन ने a किसको माना था, a माना था अपन ने जीरो से one f t d t को, ठीक है। तो एक काम करते हैं, ये वाला जो फंक्शन एफ एक्स वाला आया था वहां से एफ टी निकाल लेते हैं। एफ टी कितना हो जाएगा a t square plus one, और इसको इंटीग्रेट कर देते हैं जीरो से वन तक इंटू डी टी, जीरो से वन इंटू डी टी। ऐसा क्यों कर रहे हैं, क्योंकि हमें पता है कि जीरो से one f t d t को हमने ए माना था, तो इसकी जगह पर हम ए पुट कर सकते हैं, और इसको अपन इंटीग्रेट करके यहाँ पर अपन जीरो से वन लिमिट जब पुट करेंगे तो हमारा हमारा ए मिल जाएगा। कितना आएगा देखो, a t cube by three plus t, इसमें लिमिट पुट कीजिए जीरो से वन, तो आपको मिलेगा बच्चों a by three plus one, ठीक है। जीरो पुट करोगे तो जीरो हो जाएगा, तो a बराबर आ गया a by three plus one, a by three को इधर ले आइए, so two a by three बराबर वन, तो यहां से a की वैल्यू आ गई, a बराबर कितना आ गया थ्री बाई टू, a आ गया। तो अपने सारे क्वेश्चन सॉल्व हो जाएंगे, क्योंकि अपने gx था x माइनस ए और fx बराबर था a x square plus one. तो यहां लिख लेते हैं ताकि सब बाकी सभी चीजों को मिटा सके अपन। F ऑफ एक्स बराबर कितना है हमारे पास, एफ ऑफ एक्स बराबर है हमारे पास में थ्री बाई टू, ए कितना आया था three by two x square plus one, और जी एक्स कितना था अपने पास में, जी एक्स है अपने पास में कितना x minus three by two, ठीक है। ये दोनों चीजें हमारे पास में आ चुकी है। अब इन सब का काम कंप्लीट हो गया है। इसमें कोई भी आपको डाउट रहा है जो भी अभी हमने डिस्कस किया तो इसको आप दोबारा देख सकते हैं।
चलिए अब आते हैं अपने क्वेश्चंस पे। सबसे पहले बात करते हैं अपना पहला question number three, minimum distance between the function f x and g x. इन दोनों फंक्शंस के बीच की न्यूनतम दूरी कितनी होगी वो हमें निकालनी है। आइए बात करते हैं। देखो एक लीनियर इक्वेशन और एक कोई भी आपके सामने पॉलिनोमियल हो तो जब भी आपको न्यूनतम दूरी निकालनी हो, ठीक है, तो कैसा भी कर्व होता है तो अगर हमें पता होता है कर्व और लाइन के बीच की न्यूनतम दूरी तभी लाई करेगी जब ये लाइन उसके पॉइंट ऑफ कांटेक्ट के ऊपर इसके साथ में एक पैरेलल लाइन बने, या ये कहें कि यहाँ से अगर आप एक नॉर्मल ड्रॉ करें, ठीक है, इस पॉइंट से, तो वो लाइन और ये लाइन दोनों परपेंडिकुलर होनी चाहिए। उस केस में जो जो डिस्टेंस आती है वही न्यूनतम होती है। ये आप सबको पता होना चाहिए। अगर नहीं पता है तो इसको हमेशा याद रखिए कि minimum distance always lies along the normal, ठीक है। चलिए अब ये कैसे निकालेंगे, तो क्योंकि हमें ये जो लाइन दे रखी है आ, कौन सा जो जी एक्स फंक्शन है वो क्या है, y बराबर x minus three by two, और x minus three by two क्या है, एक लाइन की इक्वेशन। तो इस लाइन की स्लोप तो पता है अपने को कितनी है, m बराबर वन। तो अपने काम करते हैं, हम इस पॉइंट के कोऑर्डिनेट्स निकाल लेते हैं। इस पॉइंट के अंदर मैंने x coordinate को t मान लिया, ठीक है, या t मानने की जरूरत भी नहीं है। इसके कोऑर्डिनेट्स कैसे निकालेंगे, तो इस वाली टेंजेंट की स्लोप निकालते हैं और इसकी स्लोप कैसे निकलेगी, तो उसके लिए हमें ये फंक्शन दिया गया है एफ एक्स, इसको डिफ्रेंशिएट कीजिए तो एफ डैश एक्स बराबर कितना आ जाएगा, बाहर आ जाएगा टू, टू से टू कट जाएगा, so that is three x plus zero, ठीक है, थ्री एक्स प्लस जीरो, और थ्री एक्स प्लस जीरो क्या है, एफ डैश एक्स, ठीक है, और एफ डैश एक्स क्या होती है, एफ डैश एक्स होता है हमारे पास में टेंजेंट की स्लोप, और टेंजेंट की स्लोप हमें पता दे कितनी है, that will be equal to one. तो यहां से हमें एक्स की वैल्यू मिल जाएगी एक्स बराबर वन बाई थ्री। एक्स बराबर वन बाई थ्री मीन्स इस पॉइंट का एक्स कोऑर्डिनेट है अपना वन बाई थ्री। अगर हमें इस पॉइंट का वाई कोऑर्डिनेट चाहिए तो इसके लिए एफ एक्स की वैल्यू निकाल लीजिए, क्योंकि यह है y बराबर three by two x square plus one, three by two x square plus one. इसमें x को वन बाई थ्री पुट कीजिए तो थ्री कट जाएगा, so that is one by six plus one, that is seven by six, ठीक है। और इसका y coordinate कितना आ गया अपने पास, सेवन बाई सिक्स। अब पॉइंट आ गया, लाइन की इक्वेशन अपने को पता है, तो इस पॉइंट की इस लाइन से जब परपेंडिकुलर डिस्टेंस निकालोगे वही होगी आपके पास में इस कर्व एफ एक्स और जी एक्स के मध्य की न्यूनतम दूरी। लाइन की इक्वेशन क्या है, ये रही, इसको सिंपली सिंपलेस्ट फॉर्मेट में लिख लें, टू वाई बराबर टू एक्स माइनस थ्री, ठीक है ना, टू वाई को भी इधर ले आए तो ये है आपके पास में two x minus two y minus three बराबर जीरो। इसमें न्यूनतम दूरी निकालने के लिए क्या करते हैं, इस पॉइंट को इसमें पुट करते हैं, तो पुट करने से मिलेगा आपको two by three minus seven into two, fourteen by six minus three का मॉड और divide by four plus four का रूट। इसको सिंप्लीफाई कर लीजिए, देखिए कितना आ रहा है। इसको भी लिख सकते हो आप सेवन बाई थ्री सो थ्री एलसीएम आ जाएगा, तो यहाँ से आएगा आपके सामने कितना, देखो टू माइनस सेवन और माइनस नाइन और डिवाइड बाई नीचे है आपके सामने टू रूट टू, ठीक है। इसको सिंप्लीफाई कर लीजिए, तो यहाँ से सिंपली सिंप्लीफाई करने से एक बाई थ्री भी रहेगा ऊपर से, वो भी नीचे आ जाएगा। So nine seven eight plus eight sixteen, sixteen plus two fourteen, तो फोर्टीन बाई टू कितना हो जाएगा, seven by three root two. ऐसा कोई ऑप्शन आपको दिया गया है तो वही है आपका सही आंसर। और seven upon three root two ऐसा है बच्चों हमारा थर्ड ऑप्शन। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर रहेगा वो रहेगा आपका third option question number three के अंदर। क्लियर है? चलिए अब आपको लग रहा होगा कि ये इतना बड़ा क्वेश्चन क्यों दे दिया, एक क्वेश्चन में इतना टाइम लग गया तो अगला क्वेश्चन में पता नहीं कितना टाइम लगेगा। तो जब भी कोई एक क्वेश्चन इतना बड़ा होता है पैसेज का, तो अगला क्वेश्चन आपको बहुत ही सिंपल सा मिलेगा जैसा आपको यहाँ पर है। नेक्स्ट क्वेश्चन में सिर्फ आपको इस gx फंक्शन की जरूरत पड़ेगी, तो इसको ध्यान में रखिएगा ताकि अपन वहां पर उस क्वेश्चन को सॉल्व करें। gx बराबर x minus three by two. आइए बात करते हैं क्या है हमारा question number four. Question number four के अंदर देखो हमें क्या करना है। यहां पर आपको एक दे रखा है द फंक्शन gx के बारे में बताना है कि बस कैसा है, ठीक है। uh, वो yx को कहां पे कट कर रहा है या वो सर्जेक्टिव है या इंजेक्टिव है, इसके बारे में बात करनी है। चलिए बात कर लेते हैं। तो gx क्या था हमारे पास में, gx बराबर था, और वैसे भी देखिए सिंगल टाइप का अगर क्वेश्चन है तो ये आपको बहुत ही आसानी से सॉल्व हो जाना चाहिए। जब इसमें x को जीरो पुट करोगे तो y minus three by two आएगा, और x जीरो पुट करने से y अगर माइनस थ्री बाई टू आ रहा है, दैट मीन्स ये yx को कहाँ पे कट कर रहा है, माइनस थ्री बाई टू पे कट कर रहा है। तो सेकेंड ऑप्शन हमारा यहाँ पर क्या है, सही है। बाकी आप इसके अंदर इंजेक्टिव सर्जेक्टिव ये चेक कर सकते हो। तो लीनियर इक्वेशन आप सबको पता है कि वन वन भी होती है, एक का रिलेशन एक के साथ में होता है, और सर्जेक्टिव भी होती है क्योंकि इसकी जो डोमेन होती जो होती है, तो पहला ऑप्शन गलत हो जाएगा। और ये कह रहा है कि इंजेक्टिव नहीं है थर्ड ऑप्शन, तो ये भी गलत हो जाएगा। तो लीनियर इक्वेशन में इंजेक्टिव सर्जेक्टिव चेक करना कोई भी बड़ी बात नहीं है, ठीक है। तो बहुत ही आसान सा क्वेश्चन, अगर आपने पहले क्वेश्चन में ज्यादा टाइम लगा है तो ये क्वेश्चन बहुत ही जल्दी सॉल्व हो जाएगा। क्लियर है? चलिए अब आगे चल लेते हैं और बात करते हैं अपने सेकंड सेक्शन के बारे में, जिसके अंदर हमें मिलेंगे कुछ मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस, ठीक है। सिक्स क्वेश्चंस है हमारे पास में इसमें, ठीक है। चार ऑप्शंस दिए गए हैं और ये आपकी मार्किंग स्कीम है। हमेशा एग्जाम से पहले इसको पढ़ें, ठीक है, ताकि आपको कभी कोई दिक्कत ना आए, अपने मार्किंग से रिलेटेड कोई भी दिक्कत ना आए, क्योंकि कई बार ऐसा होता है कि हमें सब कुछ आता है, ठीक है, और हम थोड़ा ध्यान से क्वेश्चन को नहीं पढ़ते हैं और उसकी वजह से हमारा क्वेश्चन क्या हो जाता है, गलत हो जाता है। तो ऐसा नहीं होना चाहिए, कम से कम मार्किंग स्कीम की वजह से हमारा क्वेश्चन के अंदर हमारे मार्क्स नहीं कटने चाहिए। क्लियर है? तो चलिए बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर वन के बारे में।
क्या है देखो question number one, the extremum values of y बराबर दिस, ठीक है ना। ये एक फंक्शन है तो इसको इंटीग्रेट करके अगर आप x की लिमिट पुट करेंगे, चाहो तो आप इसको पुट कर भी सकते हो, काम भी आएगा। T square minus three t plus two, ठीक है, इसको इंटीग्रेट कर लीजिए जीरो से x तक, तो आपको मिलेगा t cube by three minus three t square plus two t, three t square by two plus two t. इसमें लिमिट पुट कर दीजिए जीरो से x तक, तो जीरो पुट करोगे जीरो आएगा, x पुट करोगे तो फंक्शन आ जाएगा x cube by three minus three by two x square plus two x, ठीक है। ये है आपका एफ ऑफ एक्स या y बराबर x, ठीक है। चलिए ये तो फंक्शन हो गया, इसकी तो हमें आगे जरूरत पड़ेगी। देखो एक्सट्रीमम वैल्यूज का मतलब क्या हुआ, सबसे पहले तो एक्स, देखो पॉइंट ऑफ एक्सट्रीमा जो होते हैं ना वो तो एक्स की वैल्यूज होती है। एक्सट्रीमम वैल्यूज मतलब ये हो गया कि आपके जो पॉइंट ऑफ मिनिमा और पॉइंट ऑफ मैक्सिमा होते हैं, ठीक है, वहां पर फंक्शन की जो वैल्यू होती है, जो फंक्शन की जो वैल्यू होती है उन पॉइंट पर, उसको बोलते हैं एक्सट्रीमम वैल्यूज। वैल्यूज पूछिए हमें, कहीं आपके पास में दो हो सकता है कि दो वैल्यूज आए, हो सकता है तीन आए, एक से तो ज्यादा आएगी क्योंकि वैल्यूज कहा गया है। तो चलिए बात कर लेते हैं। उसके लिए हमें पॉइंट ऑफ मिनिमा और पॉइंट ऑफ मैक्सिमा चाहिए होंगे, x चाहिए होगा, उसके लिए हमें एफ डैश एक्स चाहिए। चाहो तो आप इसको डिफ्रेंशिएट कर सकते हो, नहीं तो इसको डायरेक्ट आप लेमनीज से डिफ्रेंशिएशन कर सकते हो। D y by d x बराबर कितना हो जाएगा, x minus one into x minus two, x इसमें पुट करेंगे, x का डिफ्रेंशिएशन वन और बाद में जीरो का जीरो हो जाएगा। तो ये आ जाएगा d y by d x, that means ये वन और टू दो पॉइंट्स आएंगे, प्लस माइनस प्लस। पहले ग्राफ इंक्रीज हो रहा है, फिर ग्राफ डिक्रीज हो रहा है, फिर वापस इंक्रीज हो रहा है, मींस ये दो आपके सामने एक्सट्रीम पॉइंट्स होंगे और इन पॉइंट्स पर एक्सट्रीम वैल्यूज पूछी गई है। मींस यहां पर और यहां पर y की वैल्यूज पूछी गई है। यहां पर y मैक्सिमम आएगा कब, जब x put x equal to one put करोगे, ये पॉइंट वन है तो इसमें वन पुट करोगे तो मैक्सिमा मिलेगा one by two minus three by two plus two. LCM ले लीजिए six, two minus nine plus six into two eighteen, ऐसा ही है। यहाँ पर कितना आएगा टू एक्स, टू एक्स में वन पुट करोगे तो टू, एलसीएम लोगे तो एटीन, एटीन माइनस नाइन कितना आएगा यहाँ पर, एक सेकेंड कैलकुलेशन देख लें अपनी, t minus one, t minus two, इसमें वन पुट किया, वन पुट किया तो one by three minus three by two plus two, LCM आएगा सिक्स, सिक्स आएगा तो यहाँ पर कितना आएगा ट्वेल्व आएगा ना, ट्वेल्व प्लस टू फोर्टीन और फोर्टीन माइनस नाइन कितना आएगा फाइव बाई सिक्स, ठीक है। सो फाइव बाई सिक्स है ऑप्शन, बिल्कुल है। देखो ये एक आपके पास में एक्सट्रीमम वैल्यू होगी। ऐसे इसमें टू पुट करिए, टू पर देखो y की मिनिमम वैल्यू मिलेगी। अच्छा ये ऑल ओवर फंक्शन की मिनिमम वैल्यू नहीं है, लेकिन ये पॉइंट ऑफ ये एक्सट्रीम वैल्यूज है जहां पर लोकल मिनिमम और लोकल मैक्सिमा होता है उन्हीं को बोलते हैं एक्सट्रीम वैल्यूज, ठीक है। Y की मिनिमम वैल्यू के लिए टू पुट करेंगे, टू पुट करेंगे तो आएगा बच्चों एट बाई थ्री माइनस एक टू कट जाएगा, Six plus two into two four, तो minus two, so eight minus six by three, so that is two by three. So y x equal to two पर जो y की वैल्यू आएगी वो two by three, that means ये जो ऑप्शन है आपका ये भी क्या होगा बच्चों, सही आंसर। क्लियर है सभी को? चलिए आगे चल लेते हैं, बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर टू के बारे में। क्या है देखो क्वेश्चन नंबर टू के अंदर, क्वेश्चन नंबर टू में आपको एक फंक्शन दिया गया है, तो फंक्शन तो हर क्वेश्चन में भी दिया जाता है, इसमें भी दिया है, बिल्कुल दिया है। क्या करना है देखो, on which of the following interval the function this is strictly increasing. Strictly increasing के लिए क्या होता है बच्चों, एफ डैश एक्स आपका ग्रेटर देन जीरो होना चाहिए और इक्वल टू जीरो हो सकता है, लेकिन वो डिस्क्रीट पॉइंट्स पे होना चाहिए। हाँ, ऐसा जरूर ऐसा जरूरी नहीं कि हमेशा आपके पास में पॉजिटिव हो, स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग के लिए जीरो भी हो सकता है, लेकिन वो एक कंटिन्यूअस इंटरवल में नहीं होना चाहिए, वो डिस्ट्रिक्ट डिस्क्रीट पॉइंट, अलग अलग पॉइंट्स पर, जैसे x इक्वल टू वन पे हो गया, फिर सेवन पे हो गया, फिर टेन पे हो गया, ठीक है ना, इस टाइप में अगर ग्राफ बन गया तो स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग है। यहाँ पर जैसे एफ डैश एक्स हो सकता है जीरो, अनडिफाइंड, कुछ इस टाइप का आ जाए आपके पास, ठीक है। सो एफ डैश एक्स की वैल्यू ग्रेटर देन और इक्वल टू जीरो होनी चाहिए, लेकिन आपके सामने जो इक्वल टू जीरो होता है वो डिस्क्रीट पॉइंट्स पे होता है। लेकिन चलिए देखते हैं, पहले तो इसको फंक्शन मान लिया और इसको डिफ्रेंशिएशन किया तो एफ डैश एक्स आएगा कितना, देखो हंड्रेड इंटू एक्स की पावर 99 प्लस साइन एक्स की वैल्यू कॉस एक्स और माइनस वन का डिफ्रेंशिएशन जीरो। अब ये जो ऑप्शंस दिए गए इन्हीं ऑप्शंस में से आपको बताने की कहां कहां पर f dash x greater than और इक्वल टू जीरो होगा, ठीक है। तो सबसे पहले अगर अपन बात करें देखो बच्चों इस ऑप्शन के बारे में, जीरो से वन के बारे में, है ना, तो जीरो से वन में देखो x पॉजिटिव होता है तो ये क्वांटिटी पॉजिटिव होगी, और cos x भी जीरो से वन, cos x जीरो से पाई बाई टू तक पॉजिटिव होता है, ठीक है। तो वन का मतलब तो कितना हो गया 57 डिग्री, तो यहाँ पर ये भी पॉजिटिव है, और दो पॉजिटिव क्वांटिटीज का सम कैसा होता है बच्चों, हमेशा पॉजिटिव होता है। So f dash x greater than zero है, अच्छा इक्वल टू जीरो है ऐसा जरूरी नहीं है, बट आ सकता है डिस्क्रीट पॉइंट पर, बट ये तो ऑलवेज पॉजिटिव है, दैट मीन्स इस इंटरवल में ये स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग होगा, ठीक है। चलो इस पॉइंट के बारे में डिस्कस करते हैं, जीरो से पाई बाई टू में। जीरो से पाई बाई टू में फिर से देखो एक्स तो क्योंकि जीरो से पाई बाई टू पॉजिटिव क्वांटिटी है, हंड्रेड से मल्टीप्लाई करोगे तो ये एक पॉजिटिव क्वांटिटी आएगी फिर से। जीरो से पाई बाई टू में cos x again greater than zero होता है क्योंकि पाई बाई टू पे ओपन इंटरवल है तो पॉजिटिव ही होगा। अगेन दो पॉजिटिव क्वांटिटीज का सम कैसा होगा, पॉजिटिव, तो यहां पर भी एफ डैश एक्स कैसा होगा, ग्रेटर देन जीरो, तो इस इंटरवल के अंदर भी आपका क्या होगा, फंक्शन आपका स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग होगा, ठीक है। अब बात करते हैं बच्चों तीसरे ऑप्शन के बारे में। थर्ड ऑप्शन में देखो क्या करना है अपने को, पाई बाई टू से पाई में कैसे चेक करेंगे। तो पाई बाई टू से पाई में देखो क्या करेंगे, सबसे पहले ये जो क्वांटिटी है ना आपकी हंड्रेड इंटू एक्स की पावर नाइनटी नाइन, ये बड़ी होगी किससे, इस cos x से बड़ी होगी। कैसे पता चला? क्योंकि देखो पाई बाई टू से पाई सेकंड इंटरवल होता है, ठीक है, सेकंड इंटरवल में cos x जरूर नेगेटिव होता है, नो डाउट नेगेटिव ही होता है, ठीक है, लेकिन आ, वो जो नेगेटिव क्वांटिटी है, ठीक है, आ, उसकी अगर न्यूमेरिकल वैल्यू की भी बात करें अपन, जैसे फॉर एग्जांपल हो सकता है कि ये पॉजिटिव में आपके पास में वन बाई टू आ जाए, ये नेगेटिव माइनस वन आकर के नेगेटिव आ जाए, बट ऐसा नहीं होगा। क्यों? क्योंकि इसकी जो न्यूमेरिकल वैल्यू भी जो होगी ना वो आपके पास में माइनस वन से जीरो के बीच में लाई करेगी, बट ये क्वांटिटी जो है आपके पास में ये वन से भी बड़ी होगी, ठीक है ना, वन से भी बड़ी होगी, इक्वल टू भी नहीं होगी। क्यों? क्योंकि पाई बाई टू आपका सबसे छोटा पॉइंट है, वन से बड़ा नंबर है, वन से बड़े नंबर पे ये वन ही होता है, उसको हंड्रेड से मल्टीप्लाई करो तो हंड्रेड से बड़ा होगा, तो हंड्रेड से बड़ा नंबर है, उसमें से अगर माइनस वन से जीरो के बीच का नंबर घटा भी दोगे तो आपके पास में एक पॉजिटिव क्वांटिटी बचेगी, मीन्स आपका फंक्शन यहां पर भी हमेशा स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग होगा। अब बात कर लेते हैं पहले ऑप्शन के बारे में। तो पहले में देखो जीरो से वन तक तो आपने चेक कर लिया, ठीक है, उसमें पॉजिटिव है, ठीक है, ये वाले में x इक्वल टू जीरो अगर पुट करें तो x इक्वल टू जीरो पर cos zero one, x equal to zero पर पॉजिटिव है, लेकिन माइनस वन से जीरो के अंदर ये पॉजिटिव होगा ऐसा जरूरी नहीं है। क्यों जरूरी नहीं है? क्योंकि माइनस वन से जीरो के अंदर क्या होगा, देखो ये cos x तो हमेशा पॉजिटिव होगा, लेकिन 100 इंटू एक्स की पावर 99 जो है आपके पास में, ठीक है, वो एक नेगेटिव वैल्यू देगा, और एक नेगेटिव वैल्यू जब 100 से मल्टीप्लाई होगी, ठीक है ना, जब वो 100 से मल्टीप्लाई होगी तो वो पॉजिटिव भी हो सकती है और नेगेटिव भी हो सकती है, और डिपेंड करेगा। तो माइनस वन से जीरो में आपका स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग होगा ऐसा जरूरी नहीं है, ठीक है। कुछ इंटरवल में पॉजिटिव आएगा, कुछ में नेगेटिव आएगा। जैसे फॉर एग्जांपल अगर मैं बात करूं कि x की पावर 99 एक बहुत ही छोटा नंबर आ जाए, जैसे फॉर एग्जांपल माइनस वन अपॉन एक लाख, ठीक है, तो माइनस वन अपॉन एक लाख, तो ये नंबर क्या हो जाएगा, 100 को अगर एक लाख से डिवाइड कर दोगे आप, ठीक है, तो 100 को एक लाख से जब डिवाइड करो, 100 डिवाइड बाई एक लाख, तो एक बहुत ही छोटा नेगेटिव नंबर है, और ये क्वांटिटी क्या है, पॉजिटिव, तो उस केस में दोनों मिलकर के क्या हो जाएगा आपके पास में, पॉजिटिव ही रहेगा। लेकिन फॉर एग्जाम्पल इसको नियर बाई अगर मैं माइनस उसके लेता हूं वन के, ठीक है, तो नियर बाई माइनस वन भी अगर हो सकता है तो माइनस हंड्रेड हो जाएगा, minus hundred plus one, one negative हो जाएगा, ठीक है, तो ये स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग नहीं होगा। तो इस वाले के बारे में अपन आ, मतलब ए, अपन क्या मतलब होगा ही नहीं माइनस वन से जीरो में, और बाकी इन तीनों इंटरवल में ये फंक्शन आपका हमेशा स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग होगा। इस टाइप से भी आपको बहुत बार क्वेश्चनों में एनालिसिस करना होता है, तो आप क्वेश्चनों में इस तरीके से कर सकते हैं। क्लियर है बच्चों? चलिए आगे चलते हैं, बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर थ्री के बारे में। क्या है देखो, क्वेश्चन नंबर थ्री है हमारा, क्वेश्चन नंबर थ्री के अंदर आपको बोला गया है कि आपका जो ये फंक्शन है, ठीक है, वो कैसा होगा, ठीक है, x की power four twelve L N x minus seven, इसमें पॉइंट ऑफ मिनिमा कहाँ लाई कर रहा है, इसमें पॉइंट ऑफ मैक्सिमा कहाँ लाई कर रहा है, उन सब के बारे में आपको क्या करना है, डिस्कस करना है यहाँ पर, ठीक है। और कॉन्केविटी के बारे में जैसे मैंने कहा था कि बहुत बार क्वेश्चन आ जाता है, तो यहाँ पर वो चीज़ भी आपके काम में आएगी, ठीक है। चलिए बात करते हैं सबसे पहले फंक्शन क्या है, x की पावर फोर, एक सेकेंड, x की power four into twelve L N x, x की power four into twelve L N x minus seven. कुछ भी चेक करने के लिए हमें इसका डिफ्रेंशिएशन चाहिए होगा, तो चलिए अपन इसको डिफ्रेंशिएट करते हैं। तो ये आएगा four x cube into twelve L N x minus seven, और जब इसका करेंगे तो x की power four as it is रहेगा, तो ये आ जाएगा twelve divide by x minus zero, ऐसा आएगा। चलिए आगे सोल्व करते हैं इसको, कितना आएगा देखो, x की power four twelve by x, देखो फोर इसमें भी है, फोर इसमें भी है, तो फोर को कॉमन ले लो, x में इससे कट जाएगा, ये x cube भी बचेगा, ये x cube भी पूरा बाहर आ जाएगा, तो यहां बचेगा twelve L N x minus seven, इसमें से चार कॉमन आ गया तो पीछे बचेगा थ्री, ठीक है। माइनस सेवन प्लस थ्री कितना हो जाएगा बच्चों, फोर हो जाएगा, ठीक है, माइनस का फोर वो भी बाहर आ जाएगा, तो इसको सिक्सटीन एक्स क्यूब लिख सकते हैं आप, और यहां बचेगा three L N x minus one, ऐसा आएगा। अब देखो आपको अच्छा क्वेश्चन में अगर ऑप्शंस को ध्यान से देखोगे तो आपको जीरो से आगे ही देखना है, जीरो से पीछे क्या हो रहा है उसके बारे में कोई बात नहीं करनी। चलिए करते हैं। सबसे पहले तो एफ डैश एक्स दो पॉइंट पे जीरो आ रहा है, एक तो जीरो पे जीरो आ रहा है, एक आपके पास में ये जीरो कब होगा, जब इसको जीरो के बराबर करोगे तो थ्री एल एन एक्स बराबर वन, थ्री को इधर लाओगे तो वन बाई थ्री, तो एक्स बराबर ई की पावर वन बाई थ्री पर, तो ये दूसरा पॉइंट आएगा ई की पावर वन बाई थ्री, जो जीरो से बड़ा होगा, इसके इधर पॉजिटिव नेगेटिव और पॉजिटिव, ठीक है। तो x बराबर e की पावर वन बाई थ्री के बारे में बोला भी गया है कि ये क्या है, this is the point of minima है या नहीं, तो एक क्या e की power one by three point of minima होगा, तो एक रफ डायग्राम बनाए तो यहाँ ग्राफ इंक्रीज या डिक्रीज फिर इंक्रीज, तो क्या ये मिनिमा है, तो बिल्कुल देखो इस टाइप का जो ग्राफ बनता है वहां पर पॉइंट ऑफ मिनिमा होता है, तो ये ऑप्शन आपका बिल्कुल सही है। क्लियर है बच्चों? चलिए वन पर पॉइंट ऑफ इन्फ्लेक्शन है या नहीं, और अगर पॉइंट ऑफ इन्फ्लेक्शन है, वन को वन पर वैल्यू इसकी माइनस सेवन आ रही है, यहाँ पर वन पुट करके आप देख सकते हैं, ठीक है। तो एक्चुअली आपको वन पर चेक करना है पॉइंट ऑफ इन्फ्लेक्शन है या नहीं। तो अगर ये इस ग्राफ एक साइड कॉनकेव अपवर्ड और दूसरी साइड कॉनकेव डाउनवर्ड है तो पॉइंट ऑफ इन्फ्लेक्शन आएगा, अदरवाइज नहीं आएगा। तो चलिए अपन इसकी कॉनकेविटी के बारे में बात कर लेते हैं कि ये कॉनकेव अपवर्ड और कॉनकेव डाउनवर्ड होगा या नहीं होगा।
ठीक है, चलिए अपने पास में एफ डैश एक्स कितना आया था, अभी अभी हमने निकाला sixteen x cube into three L N x minus one, ये आ गया था अपने पास में क्या, एफ डैश एक्स। ठीक है, और एफ डबल डैश एक्स निकालने के अब हमें कॉन्केविटी चेक करनी है तो एफ डबल डैश एक्स सही होगा। चलिए बात कर लेते हैं एफ डबल डैश एक्स कितना आएगा, sixteen into three forty eight x square, ठीक है ना, forty eight x square into three L N x minus one, और थ्री एल एन एक्स का करेंगे तो कितना आएगा देखो बच्चों, sixteen x cube into three divide by x, तो ये कट जाएगा, अगेन यहाँ पर एक्स स्क्वायर बच जाएगा। ठीक है, तो ये फोर्टी एट एक्स स्क्वायर, ये भी फोर्टी एट एक्स स्क्वायर, तो ये भी कट जाएगा, और ये कट जाएगा तो कितना आएगा देखो। सो चलिए देखते हैं कि एफ डैश एक्स क्या आ रहा है। देखिए यहाँ से, तो ये तो देखो कट जाएगा forty eight x square minus forty eight x square, तो यहाँ से आएगा हमारे पास में forty eight into three time x square, that will be equal to f double dash x. ठीक है, और साथ में कितना आ रहा है, एल एन एक्स भी आ रहा है। ठीक है, अब देखो एफ डबल डैश एक्स फिर से आपके पास में जीरो हो रहा है, और ये कहाँ पे जीरो हो रहा है, वन पे जीरो हो रहा है। ठीक है ना, जीरो पर भी जीरो हो रहा है, लेकिन जीरो से पीछे तो अपने को चेक भी नहीं करना है। ठीक है, वन पे बात करनी है। वन के इधर लॉग एक्स पॉजिटिव होता है और जीरो से वन में लॉग एक्स नेगेटिव होता है, सो दोनों का प्रोडक्ट नेगेटिव होगा। तो फिर से देखो यहाँ पर आपके पास में क्या आ रहा है, नेगेटिव और पॉजिटिव, क्लियर है। और नेगेटिव से पॉजिटिव में अगर कन्वर्ट हो रहा है, ठीक है ना, एफ डबल डैश एक्स किसी भी पॉइंट पे, तो वो होता है आपका point of inflection. That means आपका पहला ऑप्शन भी क्या हो गया, सही हो गया। ठीक है, अब कॉनकेव अपवर्ड कहाँ है, कॉनकेव डाउनवर्ड कहाँ पे है, उसके बारे में बात कर लेते हैं। तो सबसे पहले अगर अपन बात करें, ठीक है, तो यहां पर आपके सामने आ, जो पहला जो पॉइंट दे रखा है, तो graph is the concave downward in zero से वन। ठीक है, तो कॉनकेव डाउनवर्ड कहां पे होता है, जब ग्राफ आपका जीरो से वन के अंदर, जीरो से वन में क्या हो रहा है, जीरो से वन में जहां पर नेगेटिव होता है वहां पे कॉनकेव डाउनवर्ड होता है। तो यही है ग्राफ आपके सामने यहाँ पर कॉनकेव डाउनवर्ड। ठीक है, सो थर्ड ऑप्शन भी आपका क्या हो गया, सही हो गया। और फोर्थ ऑप्शन में आपको दे रखा है कि ग्राफ कॉनकेव अपवर्ड, तो जीरो से वन में कॉनकेव अपवर्ड नहीं है, कॉनकेव अपवर्ड कहां पे आपके पास में वन से इनफाइनाइट में, तो ये आपके सामने गलत हो जाएगा। ठीक है, जहां पर एफ डैश एक्स नेगेटिव आता है वहां पे कॉनकेव डाउनवर्ड, और जहां पर एफ डैश एक्स पॉजिटिव आता है वहां पे होता है आपका कॉनकेव अपवर्ड। क्लियर है, तो यहां पर आपके पहले तीन ऑप्शन सही है, one two and three. Clear. चलिए आगे चल लेते हैं, बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्थ के बारे में। क्वेश्चन नंबर फोर क्या है, आइए देखते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर के अंदर अगेन आपके सामने एक फंक्शन दिया गया है, ठीक है, और आपको इस फंक्शन को बताना है कि कहां पे इंक्रीजिंग होगा, कहां पे डिक्रीजिंग होगा। चलिए देखते हैं अपन लोग कि ये कहां पर आ रहा है। देखिए सबसे पहले तो आपको देखो ये जो फंक्शन है इंक्रीज और डिक्रीज किसके बारे में बताना है आपको, जी एक्स के बारे में। हिंदी इंग्लिश दोनों में देख सकते हो आप, जी एक्स कहां पर इंक्रीज होगा, कहां पर डिक्रीज होगा। अच्छा, एफ के बारे में आपको क्या दे रखा है कि f double dash x negative है। अच्छा, f double dash x negative होने का मतलब क्या हुआ कि एफ डैश एक्स वाला जो फंक्शन है हमारा वो कैसा होगा, डिक्रीजिंग होगा, ठीक है ना। ये किस चीज का साइन होता है, डिक्रीजिंग, ठीक है, ह्रासमान का, ठीक है ना, डिक्रीजिंग ये वाला पॉइंट, ठीक है। एफ डैश एक्स कैसा है आपके सामने, डिक्रीजिंग होगा, क्लियर। और f x, f dash x decreasing है, इसी का यूज करना है अपने को क्वेश्चन में। अब बात करते हैं, देखो जी एक्स इंक्रीज कहां पे हो रहा है, डिक्रीज कहां पे हो रहा है, ठीक है। तो एक चीज निकाल लेते हैं, इंक्रीज वाला, डिक्रीज वाला ऑटोमेटिक आ जाएगा फिर। तो सबसे पहले अपन बात कर लेते हैं, जीरो से वन में ही बताना है आपको, उसके अलावा और ऑप्शंस भी जीरो से वन में दिए गए हैं। तो अपन डिक्रीज के लिए चेक कर लेते हैं कि जी डैश एक्स डिक्रीज कहां पे होगा, ठीक है। तो जी डैश एक्स डिक्रीज होने के लिए जी डैश एक्स की वैल्यू क्या होनी चाहिए बच्चों, लेस देन जीरो होनी चाहिए, ठीक है ना। जैसे f double dash x less than zero, इसका मतलब क्या हुआ, एफ डैश एक्स डिक्रीज है, इसीलिए जी एक्स डिक्रीज होने के लिए वहां पर जी डैश एक्स क्या होना चाहिए, जीरो से छोटा होना चाहिए। जी डैश एक्स अगर जीरो से छोटा है, ठीक है, तो यहां से अगर अपन जी डैश एक्स निकाले तो कितना आएगा, two time f dash of x by two into one by two और minus f dash of one minus x, that will be less than zero. Two से टू कट जाएगा तो यहां से आ जाएगा आपके सामने f dash of x by two will be less than f dash of one minus x, ऐसा होगा। अब देखो f dash of x by two less than f dash of one by one minus x, और हमें ये पता है कि f dash x decreasing function है, तो फर्स्ट डेफिनेशन जो होती है हमारी इंक्रीजिंग डिक्रीजिंग, अगर कोई भी फंक्शन किसी इंटरवल में डिक्रीज हो रहा है तो उसके जो पॉइंट्स होते हैं उसमें और फंक्शन में क्या होता है, इनइक्वलिटी चेंज हो जाती है। तो जब आप यहाँ से आगे बढ़ोगे, फंक्शन को हटाओगे, मीन्स पॉइंट्स पर आओगे, तो अगर फंक्शन में इनइक्वलिटी लेस देन की है तो यहाँ पर क्या हो जाएगी, ग्रेटर देन की हो जाएगी। एक्स इधर आ जाएगा तो थ्री एक्स बाई टू हो जाएगा, ये will be greater than one, तो यहां से हमें मिलेगा x will be greater than two by three. Means x जब टू बाई थ्री से बड़ा होगा तब हमारा फंक्शन क्या करेगा, डिक्रीज करेगा। और टू बाई थ्री से आगे हमें कहां तक जाना है बच्चों, वन तक, according to the condition. So two by three से वन में हमारा फंक्शन क्या होगा, डिक्रीज होगा, क्योंकि हमने डिक्रीज वाली कंडीशन को चेक की है। इंक्रीज वाले के लिए क्या करोगे, यहाँ पर ग्रेटर देन पॉजिटिव के लिए चेक करोगे, मींस आंसर बिल्कुल उल्टा आएगा, लास्ट के अंदर यहाँ पर x less than two by three आएगा। और इंक्रीजेज के लिए बाकी आप अगर डिक्रीज के लिए कर लेते हो तो इंक्रीज के लिए सीधा कर सकते हो, आपके जो इसका रिवर्स जो आंसर होगा, अगर x जब टू बाई थ्री से ग्रेटर पर अगर डिक्रीज हो रहा है मीन्स इसके पहले वो क्या हो रहा होगा, इंक्रीज हो रहा होगा। क्लियर है? तो सेकंड और थर्ड दोनों ऑप्शन सही है, बाकी आप इसी तरीके से चेक कर सकते हो। इंक्रीज के लिए आपको ग्रेटर देन जीरो वाली कंडीशन को सॉल्व करना होगा। ठीक है, चलिए आगे चल लेते हैं, बात करते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव के बारे में।
क्या है देखो, question number five. Question number five है हमारा किससे रिलेटेड, इंटीग्रेशन। कौन सा इंटीग्रेशन, इंडेफिनेट। चलिए बात करते हैं कौन कौन से ऑप्शन सही है। देखिए इसमें सबसे पहले तो इसको इंटीग्रेट कर लें, और इंटीग्रेशन देखो बड़ा ही आसान है, x d x upon x की power four plus x square plus one equals, ठीक है। तो देखो क्या करेंगे इसमें, एक्स स्क्वायर को टी मानो तो x इंटू डी एक्स कितना आ जाएगा, डी टी बाई टू, ठीक है। यहाँ पुट कर दो, देखो x डी एक्स की जगह d t by two into x square को हमने टी माना तो ये t square plus t plus one. अब इसको कैसे इंटीग्रेट करते हैं, इसको परफेक्ट बनाते हैं सबसे पहले, तो that is d t divide by t plus one by two का t plus one by t square plus t, so t square plus two time ये करने से टी आ जाना चाहिए, सो वन बाई टू का होल स्क्वायर और प्लस वन बाई फोर एड कर दिया, सो वन बाई फोर सब्ट्रैक्ट करेंगे तो पीछे बचेगा थ्री बाई फोर, ऐसा आ जाएगा। और ये क्या बन गया आपके पास में, t plus one by two को अगर मैं अल्फा मान लूं, ठीक है, तो यहां से ये क्या आ जाएगा, one by two d alpha divide by alpha square plus three by four, ठीक है। इसको आप आसानी से इंटीग्रेट कर सकते हो। So one by two into root three by two into tan inverse alpha divide by root three by two, ठीक है। अल्फा की वैल्यू वापस पुट कर दो, t plus one by two, तो ये बन जाएगा आपके, ये टू से टू भी कट जाएगा, so one by root three into tan inverse alpha की वैल्यू कितनी है, t plus one by two, तो टू से जब मल्टीप्लाई करोगे तो ये कितना बन जाएगा आपके सामने, टू टी प्लस यहाँ से वन आ जाएगा डिवाइड बाई रूट थ्री, और टी आपके पास में कितना था, एक्स स्क्वायर, ठीक है। तो ये ऑप्शन आपके पास में क्या है, बिल्कुल सही आंसर है, सेकेंड ऑप्शन। लेकिन क्योंकि बच्चों ये मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन है तो यहाँ पर और भी आंसर्स आ सकते हैं, ठीक है। तो और कौन से ऑप्शन सही है उसके लिए आपको क्या करना है, उसके लिए आपको दोबारा इंटीग्रेशन करने की जरूरत नहीं है, आप इन ऑप्शंस को सिंप्लीफाई करके देख लीजिए। तो अब देखो जब आप इनको सिंप्लीफाई करोगे दोनों ऑप्शंस को, तो आपको एक ऑप्शन और मिलेगा यहाँ पर जो सही आंसर है, और वो देखो कौन सा ऑप्शन है उसके बारे में बात कर लेते हैं। सेकेंड ऑप्शन हमारा सही है तो इसके बराबर में आएगा अगर जो भी ऑप्शन सही होगा, ठीक है। तो देखो अगर मैं इसको सोल्व करता हूं, इसमें tan inverse A minus B का फॉर्मूला लगाता हूं तो देखो क्या आ रहा है। अच्छा वन बाई रूट थ्री तो बाहर है ही बस, तो इसको सिंप्लीफाई करके और इसके बराबर चेक कर लेते हैं, रूट थ्री को छोड़ देते हैं। चलो देखो कितना आ रहा है, tan inverse, tan inverse A minus tan inverse B क्या होता है बच्चों, tan inverse A minus B two x minus one by root three minus two x plus one by root three और divide by one X minus y divide by one plus x y, दोनों का प्रोडक्ट, दोनों को मल्टीप्लाई करोगे तो आएगा four x square minus one divide by three. इसको सॉल्व करो, देखो two x by root three से two x by root three cut जाएगा, minus one by root three और minus one by root three, tan inverse minus two by root three. यहां से एलसीएम लो, three plus four x square minus one, that is two plus four x square. Two से टू काट दो कॉमन लेके, माइनस साइन को बाहर निकाल दो, तो यहां पर आ जाएगा आपके पास में कितना, minus two by root three. अच्छा नीचे थ्री भी था वो ऊपर आ जाएगा आपके सामने, two plus four x square by three, so that is minus root three divide by two x square plus one. ठीक है, अच्छा माइनस साइन को बाहर निकाल दिया तो यहाँ प्लस हो जाएगा। अब देखो ऐसा तो आ रहा है लेकिन उसमें उल्टा है और इसमें माइनस साइन आ रहा है, उसमें माइनस साइन नहीं था, तो ये माइनस साइन गायब कैसे होता है आप सबको पता होगा। टेन इनवर्स को किसमें कन्वर्ट करते हैं, pi by two minus cos inverse x, cot inverse x, तो ये हो जाएगा cot inverse root three divide by two x square plus one. ठीक है, तो माइनस प्लस में आ जाएगा, लेकिन आप कहोगे कि sir minus pi by two तो आ ही नहीं रहा, तो ये तो एक कांस्टेंट है ना, ये तो सी के साथ में मिल जाएगा। ठीक है ना, minus pi by two plus c is also a constant. तो कॉट इनवर्स में आ गया, इसको उल्टा करोगे तो टेन इनवर्स यही आएगा, two x square plus one by root three, that means ये थर्ड ऑप्शन भी आपका सही होगा। ऐसे ही सिमिलरली आप फोर्थ को चेक करोगे तो ये सही नहीं आएगा, ये गलत ऑप्शन होगा आपका, इसको आप चेक कर सकते हो। क्लियर? चलिए आगे चल लेते हैं, बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स के बारे में। क्या है देखो, क्वेश्चन नंबर सिक्स के अंदर आपको आई और जे की वैल्यूज निकालनी है। ठीक है, तो सबसे पहले तो देखो, अगर आप इस क्वेश्चन को थोड़ा ध्यान से देखो, है ना, ऐसे बड़े क्वेश्चन जब भी आते हैं ना उसको थोड़ा अच्छे से देखा करो हमेशा। One plus sine x plus cos x दोनों के अंदर आ रहा है। ठीक है, तो एक बार देखो दोनों इक्वेशन को जोड़ दो, जे जे प्लस के बराबर कितना आएगा, इंटीग्रेशन ऑफ, नीचे तो एलसीएम आ जाएगा one plus sine x plus cos x, क्योंकि दोनों में यही है। ऊपर क्या आएगा देखो, sine square x plus cos square x one हो जाएगा, प्लस इधर साइन एक्स है और इधर कॉस एक्स है, तो देखो कितना आसान हो गया। क्या हुआ, ये दोनों सेम आ गए, सेम आ गए तो ये इससे कट जाएगा और इससे कट जाएगा तो जे प्लस के बराबर कितना आ गया बच्चों, वन इंटू डी एक्स, और इसको आप बहुत आसानी से इंटीग्रेट कर सकते हो एक्स प्लस सी, तो जे बराबर कितना आ जाएगा बच्चों, x minus k plus c। ठीक है, ये ऑप्शन आपका बिल्कुल सही है। ठीक है, अच्छा आपको ऑप्शंस को देख के पता भी चलना चाहिए कि ऐसा करने से कुछ होगा। देखो जे प्लस के आ रहा है ना, तो मीन्स इन दोनों को जोड़ने से कुछ अच्छा होने वाला है क्वेश्चन में, है ना। ऐसे देखो यहाँ पर देखो जे माइनस के हो रहा है इसके अंदर, अगर ये इस वाले ऑप्शन को देखोगे तो जे माइनस के, तो जैसे अपन ने जे प्लस के निकाला है ना वैसे ही जे माइनस के भी निकाल लो। तो जे माइनस के निकालोगे तो क्या करोगे, अच्छा वैसे तो j माइनस के निकालना है, ठीक है, आप चाहो तो k माइनस जे भी निकाल सकते हो, कोई उसमें कोई फर्क नहीं पड़ने वाला है। Sine square x minus cos square x, ठीक है ना, इसके क्या कर दीजिए बच्चों, इसके फैक्टर्स कर दीजिए, तो ये हो जाएगा sine x minus cos x into sine x plus cos x, ठीक है। साथ में देखो इसमें क्या है, साइन एक्स, इसमें कॉस एक्स, तो साथ में आएगा plus sine x minus cos x, ठीक है, और divide by one plus sine x cos x, one plus sine x plus cos x. ये तो दोनों में कॉमन था, पहले भी था, अभी भी कॉमन है, बस इसमें नया क्या आ गया, इसमें sine square x minus cos square आएगा, तो उसके फैक्टर्स करने पड़ेंगे। इसमें से देखो sine x minus cos x को कॉमन ले लो, तो जे माइनस के बराबर कितना आ जाएगा, जे माइनस के बराबर sine x minus cos x common, sine x minus cos x common, और बाकी आपका कट जाएगा डिनोमिनेटर और वो दोनों, क्योंकि यहां पर आएगा sine x plus cos x और यहां पर आएगा वन, उससे वो कैंसिल आउट हो जाएगा। अब इसको इंटीग्रेट कर दो, देखो k को उधर ले जाओ तो j बराबर k माइनस साइन, क्योंकि साइन एक्स का इंटीग्रेशन कितना होता है माइनस कॉस एक्स, और कॉस एक्स का क्या होता है प्लस साइन एक्स, तो ये भी हो जाएगा आपका माइनस साइन एक्स, दोनों में से माइनस साइन को कॉमन ले लो प्लस सी, सो जे बराबर k minus cos x plus sine x, ये भी आपके सामने क्या हो गया, सही हो गया। क्लियर है? तो सेकेंड, थर्ड और फोर्थ दोनों ऑप्शन आपके पास में सही है, ठीक है। और अगर थर्ड और फोर्थ आ गया तो पहले और दूसरे को तो आप चेक कर सकते हो, जे प्लस के आ गया, जे माइनस के आ गया, दोनों को जोड़ दो तो जे आ जाएगा, दोनों को घटा दो तो के आ जाएगा। तो ये दोनों ही ऑप्शन आपके गलत है। आप चाहो तो सीधा भी अगर इसको जोड़ के या घटा के देखोगे तो ये मैच नहीं करने वाले, ठीक है। तो यहां पर आपका सिर्फ थर्ड और फोर्थ ऑप्शन क्या हो जाएगा बच्चों, सही हो जाएगा। क्लियर? चलिए आगे चल लेते हैं, बात कर लेते हैं next question number integer type questions के, है ना, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस हमारे यहाँ पर कंप्लीट हो जाते हैं। सो, चलिए बात करते हैं सबसे पहले पहला क्वेश्चन इंटीजर टाइप का, इसमें देखते हैं कि हमें क्या करना है, ठीक है। The least value of a for which this equation has at least one solution on the interval zero से पाई बाई टू, ठीक है, जीरो से पाई बाई टू के बीच में, ठीक है, ये जो इक्वेशन है, ठीक है ना, ए का लीस्ट वैल्यू क्या होगा कि इसका कम से कम एक सॉल्यूशन आना चाहिए, जीरो से पाई बाई टू के बीच में जो इंटरवल है वहां पर कम से कम इसका एक सॉल्यूशन आए। तो देखो क्या करना होगा, एक काम करते हैं सबसे पहले, क्योंकि आ, ऐसा फंक्शन दे रखा है, ठीक है, जिससे अपन डायरेक्ट अगर नहीं सोच पा रहे हैं, ठीक है, तो अपने काम कर लेते हैं, इसको एक फंक्शन लेकर के इसको डिफ्रेंशिएट करते हैं और देखते हैं कि ये कहाँ पर आपके पास में इंक्रीज डिक्रीज होगा, कहाँ पर ये मिनिमम आ सकता है, उसके बारे में डिस्कस करते हैं। देखो क्या आएगा, देखो अगर मैं इसको फंक्शन ले लूं और इसका डिफ्रेंशिएशन करूं एफ डैश एक्स, तो क्या आएगा देखो, साइन एक्स का डिफ्रेंशिएशन करोगे पहले वन अपॉन साइन एक्स का तो माइनस साइन स्क्वायर एक्स आ जाएगा, और साइन एक्स का डिफ्रेंशिएशन करोगे तो कॉस एक्स, फिर माइनस साइन फिर से इसका differentiation one upon one minus sine x का होल स्क्वायर, और इसका ऊपर वाले का वन माइनस साइन एक्स का डिफ्रेंशिएशन करोगे तो जीरो साइन एक्स का डिफ्रेंशिएशन कॉस एक्स, ठीक है ना, ये इसका डिफ्रेंशिएशन होगा। इसमें से देखो क्या कॉमन आ रहा है, ऊपर से कॉस एक्स कॉमन आ जाएगा, ठीक है ना, इसको कॉमन ले लेना, तो यहां बचेगा four time sine square x, ठीक है, ये तो माइनस का है और ये माइनस माइनस प्लस हो जाएगा one upon one minus sine x का होल स्क्वायर, ठीक है। अब बात कर लेते हैं कि जीरो से पाई बाई टू में ये क्या कभी जीरो हो सकता है क्या। तो देखो कॉस एक्स तो कभी भी जीरो नहीं होगा, जीरो क्योंकि एक्स का इंटरवल दे रखा है आपको क्या है, जीरो से पाई बाई टू, हमें जीरो से पाई बाई टू में ही बात करनी है, ठीक है। तो क्या जीरो से पाई बाई टू में ये कभी जीरो हो सकता है क्या, इसको चेक कर लेते हैं, क्योंकि माइनस साइन आ रहा है बीच में तो जीरो हो सकता है दो परफेक्ट स्क्वायर नंबर्स के बीच में। तो ये जीरो कब होगा, जब ये दोनों बराबर हो जाएंगे, तो four upon sine square x बराबर हो जाए किसके, one upon one minus sine x के होल स्क्वायर के बराबर। और अगर ये दोनों नंबर्स बराबर है तो देखते हैं सॉल्व करके क्या आता है यहाँ से। तो स्क्वायर को जब हटाओगे तो आ जाएगा टू बाई साइन एक्स बराबर one upon one minus sine x, एक बार तो प्लस साइन और एक बार माइनस साइन, ठीक है ना, दोनों पॉसिबिलिटीज हो सकती है। So two minus two sine x बराबर कितना हो जाएगा, प्लस माइनस साइन एक्स, ठीक है। इसको सॉल्व करते देखो कितना आएगा। देखो जब प्लस साइन एक्स लोगे वहां से तो ये टू साइन एक्स उधर जाकर कितना हो जाएगा, थ्री साइन एक्स बराबर टू, और जब यहां से माइनस साइन एक्स लेंगे तो ये टू साइन एक्स उधर जाकर के कितना हो जाएगा, साइन एक्स बराबर दो। तो अगेन ये दूसरी वाली पॉसिबिलिटी तो कभी हो ही नहीं सकती, ठीक है ना, ये कभी नहीं हो सकती, साइन एक्स बराबर टू तो कभी हो ही नहीं सकता क्योंकि साइन एक्स हमेशा माइनस वन से वन के बीच में लाई करता है, लेकिन थ्री साइन एक्स की वैल्यू टू हो सकती है। इसका मतलब ये हुआ कि जीरो से पाई बाई टू के अंदर एक पॉइंट ऐसा आ रहा है जहां पे पॉइंट ऑफ मिनिमा या पॉइंट ऑफ मैक्सिमा में से कुछ एक आने वाला है, ठीक है। और वो कंडीशन अपन यहाँ लिख लेते हैं ताकि अपन यहाँ पर इसको आगे और एनालिसिस कर सके। थ्री साइन एक्स बराबर टू, इस पॉइंट के ऊपर कुछ आने वाला है। चलिए देखते हैं क्या आएगा इस पॉइंट पे। एक सेकंड, इसको मिटा दे ताकि अपन इसको अच्छे से एनालिसिस कर सके आगे। देखो थ्री साइन एक्स बराबर टू के ऊपर कुछ आने वाला है, क्या आएगा देखो, बात कर लेते हैं। तो सबसे पहले अगर मैं इसके ग्राफ की अगर बात करूं, ठीक है, कहां पर, अच्छा एक सेकंड, ये वापस आ गया, इसको मिटा दे।
देखो अगर अपन बात करें इसके ग्राफ की, कहां से कहां तक, जीरो से पाई बाई टू, क्योंकि मेरे को इसी इंटरवल में बात करनी है। अच्छा, साइन एक्स की वैल्यू टू बाई थ्री होगी इसके बीच में, बिल्कुल होगी, जीरो से पाई बाई टू में एक बार तो कभी ना कभी टू बाई थ्री होगी, क्योंकि जीरो से वन के बीच में वेरी करता है। अच्छा देखो x बराबर जीरो पे क्या हो रहा है, x बराबर जीरो के ऊपर देखो ये टर्म आपके पास में प्लस इनफाइनाइट की तरफ अप्रोच करेगी, क्योंकि ये टर्म पॉजिटिव होगी, और ये तो कितनी है आपके पास में वन, तो दोनों को जोड़ने से प्लस इन्फिनिटी की तरफ जाएगा। मीन्स यहां से ग्राफ आपके पास में प्लस इन्फिनिटी की तरफ अप्रोच कर रहा है, मीन्स नीचे ही आएगा कहीं ना कहीं, ठीक है। अच्छा इसके बाद में अगर मैं पाई बाई टू पे बात करूं तो पाई बाई टू पर ये वैल्यू तो कितनी हो जाएगी, पहले वाली तो पहले वाली तो फोर हो जाएगी, और दूसरी वाली कितनी हो जाएगी, साइन पाई बाई टू वन होता है तो ये इन्फिनिटी हो जाएगी, फोर प्लस इन्फिनिटी फिर से इन्फिनिटी की तरफ अप्रोच करेगा, मीन्स पाई बाई टू के ऊपर भी ग्राफ आपके पास में प्लस इन्फिनिटी की तरफ अप्रोच कर रहा है। अच्छा इसके बीच में सिर्फ एक ही पॉइंट ऐसा है जहां पर ये जीरो हो रहा है, दैट is sine x बराबर टू बाई थ्री, एक से ज्यादा पॉइंट नहीं है। इसका मतलब यहां पर भी ग्राफ डिक्रीज हो रहा है, इधर ग्राफ इंक्रीज हो रहा है, तो कहीं ना कहीं ये बीच में आकर के आपके पास में ऐसा हुआ है, और वो जो पॉइंट है आपके पास में वहीं पर ये क्या है आपके सामने मिनिमम है, ठीक है ना। और वो कब है, जब साइन एक्स की वैल्यू क्या है आपके पास में टू बाई थ्री, ठीक है। दैट मीन्स ये इसकी जो लीस्ट वैल्यू होगी, ठीक है ना, इसकी जो लीस्ट वैल्यू होगी वही आपके ए के बराबर में होगी, और उसी केस में इसका आपके सामने क्या मिल जाएगा, एक सॉल्यूशन मिल जाएगा, ठीक है। तो आप साइन एक्स की जगह इसमें टू बाई थ्री पुट कर दीजिए, आपका आंसर आ जाएगा, और वही है आपका ए। तो ए बराबर कितना हो गया, four divide by sine x is two by three, three को ऊपर ले जाइए, plus one divide by one minus two by three will be one by three, ये कट जाएगा two time, so six plus three बराबर नाइन। क्योंकि साइन एक्स जब टू बाई थ्री है तो ए का वैल्यू नाइन हो रहा है, तो जब यहां पर नाइन होगा, ठीक है ना, देखो जब ए की वैल्यू नाइन होगी कब होगी, जब साइन एक्स की वैल्यू टू बाई थ्री है, और जब साइन एक्स की वैल्यू टू बाई थ्री है तभी ये मिनिमम है। तो least value of a for which the equation this has at least one solution, ठीक है ना, तो उसके लिए आपके पास में ए की जो लीस्ट वैल्यू है वो कितनी आ जाएगी, नाइन आ जाएगी। अच्छा सॉल्यूशन इससे ज्यादा पर भी हो सकता है, जैसे फॉर एग्जांपल ए की वैल्यू टेन हुई, ए की वैल्यू इलेवन हुई, तो ए की वैल्यू इलेवन ऊपर होगी यहाँ पर, तो वहां पर भी दो सॉल्यूशन होंगे, लेकिन वहां पर कितने होंगे, दो होंगे, ठीक है। आपको तो क्या चाहिए, एटलीस्ट एक सॉल्यूशन चाहिए और ए मिनिमम चाहिए, तो दोनों में से जो ए मिनिमम है वो कौन सा है आपका नाइन होगा। क्लियर होगा सभी को, काफी अच्छा क्वेश्चन है, इसको ध्यान से देख सकते हैं आप लोग। आगे चलते हैं, फिर बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर टू के बारे में। क्वेश्चन नंबर टू क्या है, देखो हमारा क्वेश्चन नंबर टू के अंदर नंबर ऑफ सॉल्यूशन चाहिए हमें इस इक्वेशन के, ठीक है। इसके नंबर ऑफ सॉल्यूशंस कितने हैं उसके बारे में डिस्कस करना है, चलिए करते हैं।
Three tan x plus x cube बराबर टू। अगेन देखो three tan x plus x cube को एक फंक्शन, जब भी आपको इस टाइप के क्वेश्चंस आते हैं, ठीक है ना, ए, एक साइड वाली जो फंक्शन होता है उसको एक फंक्शन लीजिए, उसको डिफ्रेंशिएट कीजिए, एफ डैश एक्स बराबर कितना आएगा, थ्री सेक स्क्वायर एक्स। अच्छा डिफ्रेंशिएशन क्यों कर रहे हैं, ताकि अपन इसके ग्राफ को या इसको थोड़ा एनालिसिस कर पाए कि जीरो से पाई पाई फोर में क्या हो रहा है एक्चुअली, ठीक है। अच्छा three sec square x plus three x square, ठीक है। अच्छा आपसे the number of solution of the equation in zero से पाई पाई फोर ही पूछा है, आगे बात करनी नहीं है। तो जीरो से पाई पाई फोर तक ये भी पॉजिटिव ये भी पॉजिटिव, वैसे भी दो स्क्वायर नंबर है, सो एफ डैश एक्स हमेशा ग्रेटर देन जीरो होगा, ठीक है। मीन्स जीरो से पाई पाई फोर के अंदर, ठीक है ना, ये आपके सामने क्या होगा, इंक्रीज होगा इसका graph. x equal to zero पर फंक्शन की वैल्यू जीरो है, ठीक है, और x बराबर पाई पाई फोर पर भी फंक्शन की वैल्यू, और फंक्शन हमेशा इंक्रीज हो रहा है, तो इसकी कुछ वैल्यू आ रही होगी यहाँ पर, कितनी आएगी वो भी आप निकाल सकते हो, three plus pi cube upon four cube, ठीक है ना, ये आ जाएगी पाई पाई फोर पर, है ना, पाई पाई फोर पर ये पॉइंट आ जाएगा। अब देखो आपको पूछा क्या गया है, देखो ये ग्राफ हमेशा इंक्रीज होगा, इससे पता चल गया अपने को, जीरो पर वैल्यू जीरो है, इसके ऊपर वैल्यू थ्री प्लस समथिंग है, तीन से ज्यादा आ रही है, ठीक है। और आपके बराबर में क्या दे रखा है, एक तो इसका ग्राफ बनाया अपन ने, एक y बराबर दो का ग्राफ बनाएंगे, तो y बराबर दो इसके नीचे आएगा कि इसके ऊपर आएगा, तो इसके नीचे ही आएगा और एक ही बार कट करेगा क्योंकि ये हमेशा इंक्रीजिंग फंक्शन है। तो इसके जो नंबर ऑफ सॉल्यूशंस होंगे वो कितने आ जाएंगे बच्चों, ओनली वन। क्लियर सभी को? चलिए आगे चलते हैं, बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। बहुत ही आसान क्वेश्चन था ये, क्वेश्चन नंबर थ्री के बारे में। इसको थोड़ा ध्यान से देख लीजिएगा बच्चों कि थोड़ा सा शॉर्ट फॉर्मेट में आ रहा है, ठीक है। तो इसको आ, क्या करना है, यहाँ पर डेटा जो लिखा गया है उसको बड़े ध्यान से देखिएगा। इसको इंटीग्रेट करना है अपने को, और इंटीग्रेशन कौन सा है, इंडेफिनेट। तो चलिए करते हैं और देखते हैं कि कितना आ रहा है हमारे पास। एफ ऑफ एक्स बराबर ये, और यहाँ पर ये किसको निरूपित कर रहा है बच्चों, महत्तम पूर्णांक फलन को निरूपित करता है, greatest integer of k denotes greatest integer function. तो ध्यान रखिए इसको जब निकालेंगे तो एक ग्रेटेस्ट इंटीजर के फॉर्मेट में आना चाहिए, ठीक है। चलिए बात करते हैं, देखें एफ ऑफ एक्स बराबर ये, ऊपर क्या है देखो वन प्लस एक्स, इसको देखो ऐसे लिख लो थोड़ा, one plus x square minus x और one plus x square plus x, ताकि अपन इसको मल्टीप्लाई कर सके, प्लस एक्स स्क्वायर और ये ब्रैकेट बंद डिवाइड बाय।
नीचे वाले में देखो ध्यान से देखो बच्चों, एक तरीका होता है इसको करने का वैसे तो आ, बाकी आप जैसे जैसे प्रैक्टिस करोगे आपको पता चल जाएगा। इस तरीके का एक्सप्रेशन दिया गया ना, वन टू थ्री फोर फिर वापस थ्री टू वन, ठीक है ना। तो हमेशा आपको क्या करना है, ठीक है ना, इसको इस तरीके से स्प्लिट करना है कि आप इसमें से कोई एक कॉमन फैक्टर बना सके, ठीक है। अच्छा, ऊपर वन प्लस एक्स आ भी रहा है तो पहले हिट एंड ट्रायल करके आप चेक भी कर सकते हो एक्स बराबर माइनस वन इसका फैक्टर है या नहीं, ठीक है। तो माइनस टू माइनस टू आएगा, यहाँ से आपके पास में थ्री थ्री प्लस का आएगा, फोर ने, नेगेटिव का आएगा, ये दोनों पॉजिटिव के, तो एक बार ऐड करके आप चेक कर सकते हो, बट ये हमेशा बनेगा आपके सामने ऐसा। तो इसको वन प्लस एक्स लिखो, वन प्लस टू एक्स को लिखा वन प्लस एक्स, ठीक है। पीछे एक एक्स बच गया, आगे थ्री एक्स स्क्वायर है, उसमें से सिर्फ एक्स स्क्वायर को यहाँ पे लिख लो, ठीक है ना। तो x प्लस एक्स बन गया टू एक्स, और एक्स स्क्वायर वहां पर थ्री एक्स स्क्वायर था तो एक टू एक्स स्क्वायर बच गया, और टू एक्स स्क्वायर बच गया तो आगे वाला जो टर्म है उसमें से क्या लो, सिर्फ टू एक्स क्यूब यहाँ पर काम में लो। आपको कितना दे रखा है, फोर एक्स क्यूब दे रखा है, तो पीछे कितना बच गया, two x cube. Two x cube आ रहा है तो आगे टू एक्स की पावर फोर यूज में लो। कितना दे रखा है, थ्री एक्स की पावर फोर, टू एक्स की पावर फोर काम में आ गया, पीछे क्या बचा, एक्स की पावर फोर, और आगे क्या दे रखा है आपको, टू एक्स की पावर फाइव, उसमें से एक एक्स की पावर फाइव काम में ले लो, फिर एक बच जाएगा और आगे एक्स की पावर सिक्स। देखो बन गए ना सारे, ठीक है ना, सब कुछ अरेंज हो गया। और सब कुछ अरेंज होने से वन प्लस एक्स का फैक्टर नीचे से कॉमन आ जाएगा और उसको काट दो और ऊपर मल्टीप्लाई कर लो, तो वन प्लस एक्स स्क्वायर का square minus x square plus x square, तो इससे ये भी कट जाएगा। अब देखो नीचे, नीचे वाली टर्म में भी थोड़ा ध्यान से देखना, पहली टर्म वन, चाहो तो इसको लिख लो पहले, एक्स कॉमन आ जाएगा, वन प्लस एक्स कट जाएगा, टू एक्स स्क्वायर कॉमन आ जाएगा, वन प्लस एक्स कट जाएगा, टू एक्स क्यूब कॉमन आ जाएगा, बाकी कट जाएगा, एक्स की पावर फोर कॉमन आ जाएगा, बाकी कट जाएगा, एक्स की पावर फाइव कॉमन आ जाएगा। अब देखो ध्यान से, one plus two x square plus x की पावर फोर, ये क्या है, वन प्लस एक्स स्क्वायर का होल स्क्वायर, ऊपर भी वन प्लस एक्स स्क्वायर का होल स्क्वायर, तो इसको तो ले लो क्या एक साथ, क्योंकि ताकि ऊपर वाले जैसा ही फैक्टर बन गया। पीछे क्या बचा, x plus two x cube plus x की पावर फाइव, यहां से x कॉमन, तो पीछे क्या बचेगा देखो, इस वाले में से x कॉमन लेने के बाद one plus two x square plus x की पावर फोर, ये भी है बच्चों वन प्लस एक्स स्क्वायर का होल स्क्वायर, तो ये भी कॉमन आकर के कट जाएगा, तो फाइनली बचेगा बच्चों one divide by one plus x. तो एक्चुअली ये जो इतना बड़ा जो फंक्शन दे रखा है, ये इतना बड़ा फंक्शन नहीं है, ये है सिर्फ आपका one upon one plus x, ठीक है, one upon one plus x, और one upon one plus x है ठीक है, तो इसको तो आप बड़े आसानी से इंटीग्रेट कर सकते हो। तो इस क्वेश्चन में दो चीजें थी, आपको पहले तो इसको सिंप्लीफाई करना था, तो इसको अपने अभी अभी किया था, ये आया था, तो इसको इंटीग्रेट करना है तो ये आएगा L N of one plus x. लेकिन इसमें फिर एक और आगे नई चीज है, इसको इंटीग्रेट करने के बाद में आपको एफ ऑफ नाइनटी, अच्छा प्लस सी भी आएगा ना, एफ ऑफ एक्स बराबर, तो f of ninety nine minus f of three ये निकालना है आपको। तो ये आएगा L N hundred plus c minus L N four minus c, तो सी से सी तो कट जाएगा, आपको किसी को कंफ्यूजन हो कि इंडेफिनेट में सी भी आता है तो उसका कोई दिक्कत नहीं है। तो ये क्या बचेगा, L N hundred by four L N twenty five. ये है बच्चों आपके लिए नई चीज, ठीक है। जिन लोगों को पता है वो बहुत जल्दी कर लेंगे, अगेन जिनको नहीं पता है तो इतना सबको पता होना चाहिए, ई की वैल्यू 2.7 होती है, 27 का स्क्वायर तो सबको पता होगा कितना होता है, 729, 7.29। ई क्यूब निकालोगे तो इसको 2.7 से मल्टीप्लाई करोगे तो इतना तो सबको दिखाई दे रहा है, 14 से ज्यादा होगा, ज्यादा दिमाग नहीं लगाना है ना, 14 से तो ज्यादा होगा, ठीक है। अच्छा, टू से ही मल्टीप्लाई करना है, ठीक है ना, टू पॉइंट समथिंग से। अगर थ्री से मल्टीप्लाई करते हो, करते हो तो 21 से ज्यादा आ रहा है, दैट मीन्स ट्वेंटी, फोर्टीन से 21 के बीच में होगा। कुछ भी नंबर लिख लो जो आपको अच्छा लग रहा है, 17, 18 कुछ भी, ठीक है। अब बात करते हैं ई की पावर 4 की। ई की पावर 4 को क्या करना है, अगर आप सबसे छोटा नंबर भी लेते हो ना, अगर 14, जिससे आप, अगर आपने यहाँ पर सेवन को टू से अगर मल्टीप्लाई करते हो, वैसे तो 2.7 से करना होता है, बट अगर टू से भी करते हो तो 14 आता है। और अब 14 ही अगर आप लेते, ठीक है ना, बाई चांस चलो 17 नहीं भी लिया तो भी अगला जब 2 से मल्टीप्लाई करोगे तो 28, मतलब ये 28 से तो बड़ा होगा। अगर आप मिनिमम भी ले लेते हो 28, इसका मतलब ये हुआ कि ये जो नंबर है आपका, ये आपका ई क्यूब से ई फोर के बीच में लाई कर रहा है, ठीक है। और जब आप ग्रेटेस्ट इंटीजर के अंदर ई की पावर 4 पुट करोगे तो ये ग्रेटेस्ट इंटीजर में 4 बनेगा, और ई क्यूब पुट करोगे तो 3 आएगा। दैट मीन्स, और ये इन दोनों के बीच में लाई कर रहा है, दैट मीन्स ये 3 से 4 के बीच का नंबर है, ठीक है ना। 4 से छोटा होगा, 3 से बड़ा होगा, कुछ भी ले लो, उसका जब ग्रेटेस्ट इंटीजर निकालोगे तो 3 आएगा। बाकी आप चाहो तो एग्जैक्ट निकाल सकते हो, ठीक है। ई क्यूब और ई की पावर 4, ये 25 से कम होगा और ये 25 से ज्यादा होगा, इसलिए आंसर आएगा 3 से 4 के बीच, और 3 से 4 से बीच के नंबर का ग्रेटेस्ट इंटीजर कितना होगा बच्चों, 3 आने वाला है। क्लियर? चलिए आगे चलते हैं, बात कर लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 4। क्या है देखो क्वेश्चन नंबर 4 के अंदर, आइए बात करते हैं। 1 minus seven cos square x divide by sine की power seven x cos square x. देखो बच्चों, इस 7 को देख करके आपको कुछ पता नहीं चल रहा है क्या? 7 कैसे आ सकता है? इसके डिफरेंशिएशन से आ सकता है ना। इसका मतलब ये हुआ कि इसमें इंटीग्रेशन बाई पार्ट्स का यूज किया है इन्होंने कहीं ना कहीं। Minus seven x cos square x को ऊपर लाओगे तो सेक स्क्वायर एक्स और माइनस ये इसको लिख लो as it is, seven divide by cos square x तो कट जाएगा, साइन की पावर सात एक्स, और इसको I one नाम दे दो, ठीक है ना, क्योंकि इसका यूज मेरे को लग नहीं रहा है क्वेश्चन में आएगा, क्योंकि इंटीग्रेशन बाय पार्ट्स में जनरली दूसरी टर्म जो होती है ना वो कट जाती है, और क्योंकि इसके डिफ्रेंशिएशन से आ रहा है मतलब पार्ट इसी में लगेगा, ये पहला फंक्शन और ये दूसरा फंक्शन। चलो देखते हैं क्या आता है। देखे इसको अगर आप इंटीग्रेट करोगे तो टेन एक्स आएगा, इसको वापस नीचे ले आओ, साइन की पावर सात एक्स, ठीक है। इसमें लिमिट आपको पुट करनी नहीं है कि उसी टाइप में फंक्शन दे रखा है, प्लस सी भी दे रखा है। आगे चलते हैं, देखो माइनस माइनस सात करोगे तो बाहर आ जाएगा प्लस सात, ठीक है। फिर एक पावर कम होगी तो साइन की पावर माइनस आठ हो जाएगा, उसको लिख दिया वन अपॉन साइन की पावर एट एक्स। इसके बाद में साइन एक्स का भी डिफ्रेंशिएशन होगा बच्चों, तो कितना आएगा कॉस एक्स, ठीक है ना, सिर्फ इसकी पावर का नहीं होगा, पहले पावर का होता है फिर साइन एक्स का भी होगा कॉस एक्स, और फिर सेक स्क्वायर एक्स का इंटीग्रेशन टेन एक्स होता है, टेन एक्स को लिख दिया बच्चों sine x divide by cos x, ये कट जाएगा, क्या बचेगा, एक साइन एक्स ऊपर है नीचे आठ है, तो नीचे कितना बच जाएगा वापस सात, और सेवन अपॉन साइन की पावर सेवन एक्स को अपन ने क्या नाम दिया था बच्चों I one, तो देखो ये प्लस का I one और आगे है माइनस का I one, तो दोनों कट जाएंगे, तो सिर्फ यही बचेगा। यह साइन की पावर सेवन एक्स नीचे दे रखा है, मतलब जी एक्स अपना कितना है बच्चों कंपेयर कर लो, तो जी एक्स आ गया आपका टेन एक्स। अब बच्चों जी डैश जी एक्स आ गया तो आपसे जी डैश ऑफ जीरो पूछा है, तो पहले जी डैश एक्स निकालना पड़ेगा, that is sec square x. अच्छा जी डबल डैश एक्स भी चाहिए, वो भी निकाल लो। जी डबल डैश एक्स कितना आ जाएगा टू सेक एक्स, और सेक एक्स का सेक एक्स टेन एक्स, ऐसा पुट कर दो दोनों वैल्यू। देखो इसमें तो पुट करना है जीरो और इसमें पुट करना है पाई पाई फोर, तो देखो सेक जीरो की वैल्यू कितनी होती है बच्चों, सेक जीरो की वैल्यू होती है वन, और वन का square one plus two time sec zero की, अच्छा यहाँ पाई पाई फोर पुट करना है बच्चों, सेक पाई पाई फोर की वैल्यू होती है रूट टू का square into tan pi by four one, कितना आएगा एक प्लस चार, दो गुणा दो चार बराबर पांच। तो यही है बच्चों आपका आंसर, इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो है आपका फाइव। क्लियर। चलिए आगे चल लेते हैं, बात कर लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फाइव के बारे में। क्या है देखो, क्वेश्चन नंबर फाइव के अंदर आपको कुछ ऐसा दे रखा है और इसको आपको टेंजेंट ड्रॉ करनी है। चलो करते हैं बच्चों टेंजेंट ड्रॉ। बहुत सारी टेंजेंट्स ड्रॉ कर चुके हैं अपन, एक दो और कर लेते हैं, इतने ही बचे होंगे अब।
देखो y बराबर log टू मॉड x का मॉड, देखिए जब भी मॉड आपके पास में ज्यादा आ जाए क्वेश्चन में तो थोड़ा सतर्क हो जाइए, है ना। मॉड और ग्रेटेस्ट के क्वेश्चनों को करते टाइम पे थोड़ा सा सतर्क हो जाइए। अच्छा, आपको पहले यहाँ पर इंफॉर्मेशन पड़ी होगी, अगले जो नेक्स्ट चार क्वेश्चन है उनका आंसर डेसिमल टाइप में आ सकता है, ठीक है ना। न्यूमेरिकल टाइप का मतलब ये नहीं कि डेसिमल में ही आएगा, बट आ सकता है, तो अपन उस बात का भी ध्यान रखना है। चलिए बात कर लेते हैं। सबसे पहले माइनस वन बाई थ्री पे टेंजेंट चाहिए, तो एक्स पॉइंट तो है अपने पास minus one by three, Y point निकाल लेते हैं। वाई पॉइंट निकालने के लिए इसमें क्या करते हैं, इसमें पुट कर देते हैं, तो y बराबर mod over log two minus one by three put करोगे तो ये कितना आएगा, माइनस वन बाई थ्री का मॉड कितना आएगा बच्चों, that is log two one by three. जब इस पर मॉड लगाओगे, ठीक है, तो ये कितना आ जाएगा आपके पास में, ऐसा ही आ जाएगा। इसके बाद में फिर से वापस आगे बात कर लेते हैं, तो ये है आपके पास में log one minus log three, और ये टू के बेस पर है और इस पर भी मोड लगा हुआ है। Log वन की वैल्यू जीरो होती है बच्चों, तो इसके ऊपर मोड लगा हुआ है, तो इसको अपन लिख सकते हैं L N three by L N two, ठीक है। मोड लगा हुआ है तो हमेशा पॉजिटिव होगा, ठीक है। अंदर माइनस साइन है लेकिन माइनस टू का मोड भी कितना होता है टू, तो माइनस साइन को आप हटा सकते हो, L N three by L N two, ये वाई का मान आ गया। एक्स का मान अपने को पता है माइनस एक बटा तीन। अब आगे चलते हैं d y by d x. D y by d x निकालने के लिए बच्चों आपको मोड हटाना पड़ेगा, और मोड हटाते टाइम पे बड़ा ही ध्यान रखना है। सबसे पहले तो देखो log two minus one by three, जब x नेगेटिव है तो ये मोड माइनस साइन के साथ खुलेगा, पहली बात। दूसरी बात, दूसरा वाला मोड, अब देखो जब माइनस वन बाई थ्री पुट करो तो ये खुद तो पॉजिटिव हो जाएगा, लेकिन log वन बाई थ्री होगा और log वन बाई थ्री की वैल्यू भी नेगेटिव होती है, तो बाहर वाला मॉड भी माइनस साइन के साथ में खुलेगा। इन दोनों बातों का ध्यान रखना, इसकी गलती नहीं करनी है। अब आप आगे बढ़ सकते हैं, आप अपने आंसर को आसानी से निकाल सकते हैं। dy by D x बराबर, एक चीज का और ध्यान रखना है बच्चों, log का बेस टू है, जो आप फॉर्मूला लगाते हो वन बाई एक्स वाला वो एल एन का होता है, log टू का नहीं, तो इसमें बाई log टू भी आएगा। सो वन अपॉन log टू इसको बाहर रख दो पहले माइनस साइन के साथ में, ठीक है। अब एल एन एक्स बन गया, L N x, L N of minus x है ना, उसका डिफ्रेंशिएशन क्या होगा, माइनस वन बाई एक्स, और एक्स का क्या होता है माइनस एक्स, माइनस वन, ठीक है। माइनस माइनस ये तो प्लस हो जाएगा, और वैसे भी देखो एल एन मॉड एक्स ही होता है वन बाई एक्स का इंटीग्रेशन, तो इसमें अगर आप माइनस साइन का नहीं भी यूज करते हो तो कोई दिक्कत नहीं है। एक माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, x की value minus one by three put करोगे, बाहर माइनस साइन है, तो ये वैल्यू आएगी बच्चों three divide by L N two, ठीक है। ये लॉग टू नहीं, एल एन टू हो गया अब, क्योंकि नीचे अपन ले आए हैं। ये dy by D x आ गया, y पहले से था, x अपने को दे रखा था। अब आप इक्वेशन ऑफ टेंजेंट निकाल सकते हैं बच्चों आसानी से, y minus L N three by L N two बराबर three by L N two into x minus x one, that is plus one by three.
कितना आ रहा है सॉल्व कर लो, एल एन टू को एलसीएम ले लो, so L N two into y minus L N three बराबर थ्री एक्स और प्लस, क्योंकि एल एन टू तो कट जाएगा नीचे से, three x plus three into one by three that is one. ठीक है, देखो अपने को क्या करना है, एल एन थ्री ई, ठीक है ना। अच्छा एल एन थ्री को मतलब पॉजिटिव रखना है तो सारे डेटा को उधर लेके जाना है, ठीक है। इसको वन को आप लिख सकते हो एल एन ई, ठीक है ना, ताकि इसमें प्रॉपर्टी लग जाएगी। तो सबको उधर ले जाएंगे तो आएगा three x minus L N two into y, ठीक है, ये उधर जाके माइनस का होगा, ये प्लस का होगा, लेकिन L N three plus L N E हो जाएगा एल एन थ्री ई बराबर जीरो। आपको क्योंकि ये टर्म दे रखी है तो इसको पॉजिटिव रखना जरूरी है, बाकी प्लस माइनस का जो भी साइन आएगा उसको अपन बाद में देखेंगे। क्लियर। अब देखो अगर कंपेयर करते हो तो यहाँ P और प्लस वाई लिखा गया है, प्लस वाई लिखा गया, that means इस माइनस को भी प्लस बनाना है, तो इसको लिखना पड़ेगा three x plus L N of one by two into y और plus L N of three E बराबर जीरो। अब ये आपका एग्जैक्ट उस फॉर्मेट में आ गया, क्योंकि अगर आपने इसको प्लस नहीं बनाया सीधा कंपेयर कर लिया तो भी गलत है। अब बिल्कुल सही है क्योंकि ये प्लस साइन भी आ गया। P का मान कितना हो जाएगा कंपेयर करोगे तो थ्री, और Q का मान कितना हो जाएगा कंपेयर करोगे तो वन बाई टू, बाकी साइन सारे हमने अरेंज कर दिए हैं। तो P3 और Q one by two, so P plus Q पूछा आपसे, ये इसका आंसर आ जाएगा आपका थ्री पॉइंट फाइव जीरो। क्लियर है, ये आंसर आपको अपने आंसर शीट में भरना था। क्लियर है, चलिए आगे चल लेते हैं, बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स के बारे में। क्या है देखो, क्वेश्चन नंबर सिक्स के अंदर आपको दिया गया है एक क्वेश्चन, एक क्यूबिक इक्वेशन दी गई है और इस क्यूबिक इक्वेशन का क्या करना है बच्चों, इस क्यूबिक इक्वेशन का रूट्स निकालने हैं अपने को। ओहो, क्यूबिक इक्वेशन के रूट्स बड़े लेंदी होते हैं ना बच्चों। देखो क्वेश्चन आया तो करना तो होगा, किस तरीके से करना है देखो, x cube minus three x plus one equal to zero, ठीक है। अगर आप इसमें हिट एंड ट्रायल लगाओगे तो भी इसके रूट्स निकाल नहीं पाओगे। और आपको दे रखे हैं कि इसके तीन वास्तविक मूल अल्फा बीटा और गामा है, तो alpha plus beta plus gamma कितना होगा बच्चों, जीरो होगा। इसकी जरूरत पड़ सकती है अपने को, इसको रख लेते हैं। अब बात करते हैं, क्योंकि अगर हो सकता है मूल नहीं निकल रहे हो तो अब मैं क्योंकि फ्रैक्शनल पार्ट पूछा है ना, तो क्योंकि इस फ्रैक्शनल पार्ट को अपन ग्रेटेस्ट में कन्वर्ट कर सकते हैं, तो ये आ जाएगा five by four alpha minus greatest integer of alpha plus beta minus greatest integer of beta plus gamma minus greatest integer of gamma, ठीक है। Alpha plus beta plus gamma तो जीरो है क्योंकि वहां पर अभी अभी हमने देखा था, जरूरत पड़ भी गई। So five by four minus sign बाहर, greatest integer of alpha plus greatest integer of beta plus greatest integer of gamma, ठीक है।
तो हो सकता है कि क्योंकि ग्रेटेस्ट में क्वेश्चन पूछा है तो हमारा काम आइडिया से ही चल जाए, ठीक है ना, कि अल्फा बीटा और गामा का ग्रेटेस्ट इंटीजर की वैल्यू क्या होगी। आइए देखते हैं। उसके लिए क्या करते हैं, इस क्यूबिक को एक फंक्शन मानते हैं और इसका डिफरेंशिएशन करते हैं। Dy by D x बराबर three x square minus three plus zero, three common x square minus one factors कर लिए, x plus one x minus one, ये है बच्चों माइनस वन, ये वन, इधर प्लस इधर माइनस इधर प्लस, ठीक है। वैल्यूज भी निकाल लो फंक्शन की, माइनस वन पुट करो, देखो इसमें कितना आएगा, minus one plus three plus one, ऐसा होगा, वन से वन कट जाएगा तो कितना आएगा, थ्री आएगा, तो वैल्यू यहां पर आ रही है माइनस वन कॉमा थ्री। और बच्चों कितना वन पुट करना है, वन पुट करो, देखो कितना आएगा, one minus three plus one, एक और एक दो, दो माइनस तीन माइनस एक, तो वन पर वैल्यू आ रही है वन कॉमा माइनस वन। मतलब आपका क्यूबिक इन दोनों पॉइंट से पास कर रहा है, ठीक है। तो देखो इसके पहले ग्राफ इंक्रीजिंग इस पॉइंट तक लेके आना है, इससे इसके बीच में डिक्रीजिंग यहां से यहां तक आना है, फिर जैसा भी रहेगा आपके ग्राफ यहां से वो अपनी कॉन्केविटी चेंज करेगा, इधर आएगा, ठीक है। इसके बाद में यहां से फिर इंक्रीजिंग ऊपर की तरफ जाएगा, मतलब ऐसा ग्राफ बनेगा, ठीक है। चलिए ठीक है, चलो अब बात कर लेते हैं आगे क्या, आगे क्या हो रहा होगा इसमें, ठीक है। सो आगे क्या करना है, अपने रूट्स निकालने हैं। रूट्स क्या है, ये पहला रूट अल्फा है, ये बीटा है, ये गामा है। अच्छा, किसी को लगे कि अल्फा यही क्यों होगा, तो कोई दिक्कत नहीं बच्चों, इसको ले सकते हो, क्यों आपको तो तीनों का सम निकालना है, ठीक है। अब देखो इनके बारे में पता करने की कोशिश करते हैं कि ये क्या होंगे। तो सबसे पहले तो माइनस वन से वन के बीच में एक इंटीजर आता है, क्योंकि अब आपको इंटीजर्स पर ही डील करना है ना। माइनस वन से वन के बीच में एक इंटीजर जीरो आ रहा है, तो जीरो पर इस फंक्शन की वैल्यू कितनी आ रही है, इसको मिटा देंगे, इसका काम शायद हो गया है, ठीक है ना, ताकि अब अपने अपनी नई वैल्यूज निकालें। इसमें जीरो पुट करेंगे तो आएगा zero plus zero plus one, तो वन आएगा जीरो पर वैल्यू। वन का मतलब पॉजिटिव, मतलब ये पॉइंट ऊपर होगा, इधर जीरो कॉमा वन, तो जीरो यहां पर है, माइनस वन यहां पर और वन यहां पर। इसका मतलब बच्चों एक रूट तो जीरो से वन के बीच में होगा, ठीक है ना। बीटा को माना था अपन ने, चलो बीटा को ही ले लेते हैं, तो इसकी वैल्यू तो कितनी आ गई बच्चों, जीरो। क्यों? क्योंकि जीरो से वन के बीच में जो भी आपका रूट होगा, ठीक है ना, उसका ग्रेटेस्ट इंटीजर की वैल्यू क्या होगी, उसकी ग्रेटेस्ट इंटीजर की वैल्यू जीरो ही होगी। जीरो से वन के बीच में जितने भी नंबर्स होते हैं सबका ग्रेटेस्ट इंटीजर जीरो होता है। क्लियर? आगे चल लेते हैं, वन के बाद में अगला इंटीजर टू आता है, देखते हैं टू पर वैल्यू क्या है। इसमें टू पुट करो, एक्स बराबर टू, कितना आएगा बच्चों, eight minus three into two six plus one, nine minus six कितना आ गया, थ्री आ गया बच्चों वापिस। तो टू पर वैल्यू थ्री है, मीन्स वापस फिर ऊपर आएगा टू कॉमा थ्री।
इसका मतलब ये पॉइंट टू है और इसका मतलब गामा जो है वो कहां से कहां है, वो वन से बड़ा है और टू से छोटा है। वन से बड़े और टू से छोटे नंबर का ग्रेटेस्ट इंटीजर कितना होता है बच्चों, वन होता है। क्लियर है सभी को? चलिए फिर आगे चलते हैं, बात कर लेते हैं तीसरा रूट। या माइनस वन था तो बात करते हैं माइनस टू पर वैल्यू कितनी है। ये वन पे थी, ये जीरो पे, अब माइनस टू पर, क्यों माइनस वन पर तो निकाल चुके, माइनस टू पर देखते हैं। माइनस टू पर आएगा बच्चों minus eight, minus three into two plus six plus one, कितना आएगा माइनस एक। माइनस एक का मतलब नीचे आएगा, तो माइनस टू पर भी वैल्यू देखो क्या आ गई, नीचे आ गई। ठीक है, इसका मतलब जो अल्फा है आपके पास में वो माइनस दो से माइनस एक के बीच में होगा और इसका ग्रेटेस्ट इंटीजर की वैल्यू क्या होती है बच्चों, माइनस दो। अच्छा, बाई चांस जैसे अगर यहाँ भी पॉजिटिव आ जाता तो ये पॉइंट तो ऊपर हो जाता, तो फिर रूट और पीछे होता, फिर अपन माइनस थ्री पर भी चेक करना होता। ऐसे ही अगर यहाँ पर टू पर अगर ऊपर नहीं नीचे आते तो हम आगे थ्री पर भी चेक करते। इस टाइप से भी क्वेश्चन सॉल्व होते हैं और ये क्वेश्चन का जैसे आंसर आ जाएगा, अब कितना आएगा माइनस एक, इससे मल्टीप्लाई होकर के फाइव बाई फोर, इसको जब डिवाइड करोगे तो आंसर आएगा वन पॉइंट टू फाइव। ठीक है, और यही होगा आपका इस क्वेश्चन का सही answer, that is one point two five. Clear? So that is question number six. ठीक है, चलिए फिर आगे चल लेते हैं, बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन। ओहो, फिर इंटीग्रेशन। चलिए देखते हैं क्या करना है, इंटीग्रेशन करना है। चलो करते हैं, देखते हैं। Two x plus three divide by this this this. अच्छा ध्यान से देखो, ये एक्सप्रेशन तो कुछ जाना पहचाना सा है ना, मेंस में भी आया था आपका ऐसा क्वेश्चन, वहां पर जैसे किया था ऐसा एक्स, ये जो जब भी कॉन्जिक्यूटिव टर्म्स होती है हमेशा क्वेश्चन को, या आप कभी भी दो या दो से दो से ज्यादा फैक्टर अगर आ जाए तो कंबाइन करने का ही सोचना है। पहले को चौथे के साथ मल्टीप्लाई किया, x square plus three x plus one minus one कर दूं, वहां पर भी किया ही था हमने, एक बार दोबारा नहीं तो देख लेना आगे चल करके। X plus one x plus two को मल्टीप्लाई करोगे तो x square plus three x plus two को वन प्लस वन लिखेंगे, आगे है साथ में प्लस वन। ठीक है, फिर देखो कितना आ रहा है, two x plus three into d x divide by कितना आएगा, a minus b a plus b, a square minus b square, that is x square plus three x plus one का whole square minus one plus one cut जाएगा। इसको इंटीग्रेट करना है, कर सकते हो अब तो बहुत आसानी से। देखो x square plus three x plus one को टी मान लो, x square plus three x plus one को t, so two x plus three into d x कितना हो जाएगा बच्चों, डी टी। यहाँ इसको इंटीग्रेट करो, देखो two x plus three into d x बराबर डी टी और ये टी स्क्वायर कितना आएगा integration, minus one by t plus c.
कितना आएगा, c minus one upon t, ठीक है ना। टी किसको माना था, x square plus three x plus one, ठीक है। और वैसे भी देखो आपको दे रखा है कि जो इसका इंटीग्रेशन है c minus one upon f x, और ये जो एफ एक्स है आपका वो किस फॉर्मेट का है, वो a x square plus b x plus c. तो अगर ऐसा नहीं आ रहा है वहां पे तो पहले आप उसको उस फॉर्मेट में लेके आइएगा। फिलहाल हमारा आ चुका है यहाँ पर a x square plus b x plus c. Compare करेंगे तो ए का मान एक, बी का मान तीन और सी का मान भी कितना आएगा बच्चों, एक, ठीक है। एक तीन एक आ गया। आपसे पूछा है b upon a plus c, b आपका थ्री है और ए प्लस सी कितना आ जाएगा यहाँ से, ए प्लस सी आ जाएगा one plus one two, so that is one point five, ठीक है। और यही है इसका आंसर वन पॉइंट फाइव जीरो। क्लियर है सभी को? That is question number seven, ठीक है। चलिए इसी के साथ देख लेते हैं अपने इस पेपर का लास्ट क्वेश्चन और that is question number eight. आइए देखते हैं इसमें हमें क्या करना है। देखिए क्वेश्चन नंबर एट क्या है, ये भी इंटीग्रेशन। चलिए एक बार फिर इंटीग्रेशन कर लेते हैं। क्या है, वन प्लस एक्स की power four divide by one minus x की power four into d x divide by one minus x की पावर फोर की पावर थ्री बाई टू, ऐसा है। चलिए देखते हैं क्या आ रहा है। देखिए बच्चों ध्यान से देखिए, यहां से x की पावर फोर आ रहा है, ठीक है। ऊपर सिर्फ फंक्शन है, नीचे उसके कोई कुछ भी पावर दे रखी है, तो क्वेश्चन बनता है f dash x by f x का। लीजिए कॉमन और चेक कीजिए। तो यहां से आप कॉमन अब क्या लेना है तो वो तो आपको लेकर के देखना पड़ेगा। x लीजिए, x स्क्वायर, बट जैसे पावर वन बाई टू है ना तो इससे पता चलना चाहिए कि x स्क्वायर ही शायद आएगा, तभी ऊपर रेशनल पावर्स बनेगी, ठीक है। तो x स्क्वायर कॉमन लेंगे तो पावर वन बाई टू से क्या बन जाएगा, x, और जब उसकी पावर थ्री करोगे तो x क्यूब, तो नीचे से x क्यूब कॉमन आएगा, ऊपर इसको डिवाइड कर दीजिए तो ये तो बन जाएगा x की पावर माइनस थ्री और ये बन जाएगा x की power one into d x divide by x square common लिया था तो यहां बनेगा x की पावर माइनस दो माइनस एक्स की पावर दो की power three by two. Clear? इस पावर वन बाई टू से पता चलना चाहिए सीधा कि x स्क्वायर ही कॉमन लेने से कुछ बनेगा। अब देखो क्या करेंगे, x की पावर माइनस दो माइनस एक्स स्क्वायर को मान लेते हैं टी स्क्वायर, तो क्या आ रहा है देखो माइनस टू इंटू एक्स की power minus three minus two into x into d x बराबर two t d t. Two common आगे कट जाएगा, माइनस साइन से भाग दे दीजिए, plus x into d x बराबर कितना आ गया बच्चों, t d t with negative sign, ठीक है ना, माइनस साइन भी आएगा, माइनस टी डी टी। यहां पुट करो देखो, माइनस साइन बाहर टी डी टी, इसमें टी स्क्वायर पुट करेंगे तो टी स्क्वायर पुट करेंगे तो पावर टू तो कट जाएगा, लेकिन टी क्यूब आ जाएगा वहां से, एक टी हट करके नीचे आ गया टी स्क्वायर, और वन अपॉन टी स्क्वायर का इंटीग्रेशन होता है माइनस वन अपॉन टी, बाहर माइनस साइन है, so one by t plus c, ठीक है। और आपको दे रखा है देखो इसका जो इंटीग्रेशन है वो f x plus c one, तो इस सी को आप सी वन ले सकते हो। और टी आपने किसको माना था, तो एफ एक्स बराबर कितना है आपके पास में one by t, one by t, और टी किसको माना था देखो ध्यान से, one divide by root over x की पावर माइनस दो माइनस एक्स स्क्वायर। इसको वापस अगर पावर को आप लिखोगे वन बाई एक्स स्क्वायर तो ऊपर एक्स आ जाएगा और नीचे आ जाएगा वन माइनस एक्स की पावर फोर, ठीक है। ये क्या आ गया आपके पास में एफ एक्स, लेकिन अभी इसको आपको एक बार फिर इंटीग्रेट करना है। तो चलिए देखते हैं कि इसका इंटीग्रेशन देखो कितना आ रहा है। देखें इसको मिटा देते हैं पहले कि इसका काम तो हो गया। चलो देखिए one minus x upon one minus x की पावर फोर, ये एफ एक्स है, इसको इंटीग्रेट करने से जी एक्स आ रहा है, x divide by one minus x की power four into d x. तो ये तो बड़ा आसान इंटीग्रेशन है बच्चों। एक्स स्क्वायर को क्या माना t, so x into d x कितना आ गया डी टी बाई टू, ठीक है। एक्स इंटू डी एक्स बराबर डी टी बाई टू, यहाँ पुट किया डी टी, बाहर आ जाएगा one by two divide by कितना आएगा वन माइनस टी स्क्वायर का रूट, ठीक है ना, क्योंकि ऊपर x था इसलिए एक्स स्क्वायर को हमने क्या पुट कर लिया t, और ये सीधा फॉर्मूला होता है किसका, that is one by two into sine inverse t plus c two, g x plus c two दे रखा है, तो यहां से जी एक्स कितना आ गया बच्चों, जी एक्स बराबर आ गया आपके पास one by two into sine inverse t किसको माना था, टी माना था अपन ने एक्स स्क्वायर को, तो यहां पुट कर दो x square plus c two आ गया ये। अच्छा जी ऑफ जीरो की वैल्यू आपको जीरो दे रखी है, ठीक है, क्योंकि अब आपसे g of one by root two पूछा है, ठीक है। अच्छा वैसे ये नहीं भी दिया हुआ होता तो भी काम चल जाता, क्योंकि यहाँ से दिखाई दे रहा है कि जी ऑफ जीरो की वैल्यू जीरो ही है। So g of one by root two चाहिए, so g of one by root two निकाल लीजिए, वन बाई रूट टू बराबर one by two sine inverse one by root two का square, that is sine inverse one by two, और sine inverse one by two कितना होता है बच्चों पाई पाई सिक्स, तो ये आ जाएगा आपका पाई अपॉन ट्वेल्व, और आपको इक्वल टू में कितना दे रखा है पाई अपॉन के दे रखा है, पाई से पाई कट जाएगा, तो यहां से के का मान आ गया बच्चों बारह, ठीक है। अब आपसे पूछा क्या है, then find the value of three k by eight, इसका मान क्या होगा, तो यहां पुट कर दो तीन बटे आठ गुणा के कितना आया था बारह, इसको काटो देखो चार से कट जाएगा तीन बार, चार से कटेगा दो बार, तो यह आएगा बच्चों नाइन बाई टू, और नाइन बाई टू कितना होता है फोर पॉइंट फाइव, तो इसको आपको सही आंसर भरना है फोर पॉइंट फाइव जीरो।
क्लियर है? तो ये क्वेश्चन थोड़ा सा बड़ा था, ठीक है, दो बार इंटीग्रेशन करना था, एक बार इसको और एक बार इसको, ठीक है, और दो बार इंटीग्रेशन करने के बाद में आपके सामने इसका आंसर आ जाएगा। फिर भी अगर इसमें कुछ भी डाउट रहा है आपको अपने इस पेपर के अंदर, अगेन वही बात, आप क्या कर सकते हो, अपने जिस भी क्वेश्चन में आपको डाउट रहता है उसको दो बार देखिए, तीन बार देखिए। वैसे मैंने सारे क्वेश्चनों को अच्छी तरीके से एक्सप्लेन करने की यहाँ पे कोशिश की है। फिर भी किसी भी बच्चे को, जो भी बच्चे यहाँ पर ऑफलाइन क्लासेज ले रहे हैं, वो डाउट क्लास में आकर के जो भी मैंने कोई भी कॉन्सेप्ट डिस्कस किया किसी भी टाइप का, कोई भी अगर आपको डाउट रहा है ये कैसे हुआ है, तो वो आप आकर के अपने डाउट क्लास में शाम को चार से छः आपकी डाउट क्लास होती है। जो टारगेट और ट्वेल्थ के जो भी बच्चे होते हैं, ट्वेल्थ वाले बच्चे अगर फ्री हो तो वो सुबह भी आ सकते हैं दस से बारह के बीच, और आप आकर के अपने सारे डाउट्स अच्छे से क्लियर कर सकते हैं। क्लियर है बच्चों? Okay, thank you very much.